बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube channel. हमारी आज की जो वीडियो है वो मिड टर्म की प्रिपरेशन से रिलेटेड है। इसमें मैंने ऑलमोस्ट सारे लेक्चर्स कवर किए हैं वन से लेकर ट्वेंटी टू तक। अगर वीडियो लेंथी हो गई तो मैं इसको हाफ में जो है टू पार्ट्स में अपलोड करूँगी, ठीक है। आधे लेक्चर एक वीडियो में प्रिपरेशन की और दूसरी वीडियो साथ ही अपलोड करूँगी कि एक साथ ही आपके सारे लेक्चर्स की प्रिपरेशन हो, ठीक है। तो दो वीडियोज़ में ये डिस्ट्रीब्यूट कर दूँगी कि जल्दी अपलोड हो जाए, क्योंकि अपलोडिंग में भी बहुत टाइम लेती है वीडियो और अब वीडियो लेंथी हो गई तो फिर मुझे करना पड़ेगा दो हिस्सों में, लेकिन एक साथ ही अपलोड करूँगी कि आप लोगों की अच्छी प्रिपरेशन हो जाए। तो टाइम वेस्ट किए बगैर हम अपना जो है टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अच्छा, इसमें पहली बात ये कि मैंने सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन डाले हैं वन से लेकर ट्वेंटी टू तक, जितने भी इंपॉर्टेंट हैं, जो इंपॉर्टेंट नहीं भी हैं, सारे मैंने टॉपिक्स इसमें इंक्लूड किए हैं आप लोगों की प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। और जो जो मुझे कमेंट्स आए हैं, जिन पॉइंट्स की आप लोगों को समझ नहीं आई, मेरे बहुत से स्टूडेंट्स हैं जो कमेंट करते हैं, तो उनके लिए भी जो है मैंने उस पॉइंट को दोबारा इस वीडियो में सॉल्व किया हुआ है कि आप लोगों को अच्छे से समझ आए, ठीक है। स्टार्ट करते हैं अपनी प्रैक्टिस के टाइम वेस्ट ना हो, क्योंकि अब वीडियो लेंथी होगी तो मैंने इसलिए कहा कि मैं दो पार्ट में इसको जो है अपलोड करूँगी कि एक पार्ट में आधे हो जाए और दूसरा की वीडियो ज़्यादा लेंथी जो है अपलोड लेट होती है, ठीक है। और एक और चीज़ जो आप लोगों ने मेरा थंबनेल देखा होगा, तो ये जो है अब मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे थे कि थंबनेल अपडेट करें, अपडेट करें, तो मुझे एक स्टूडेंट ने गिफ्ट किया है ये थंबनेल, फाइव थंबनेल उन्होंने मेरे लिए जो है बनाए और बहुत ही अच्छे मुझे लगे उनके थंबनेल। तो अगर आपको कोई ग्राफिक डिज़ाइनर किसी को भी चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में जो है उनका लिंक दिया हुआ है, उनकी लिंक्डइन प्रोफाइल का, तो आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बहुत रीज़नेबल प्राइस में वो आपको बना देंगे, तो बहुत अच्छा होगा, ठीक है। तो ऐसे बहुत कम स्टूडेंट्स होते हैं जो अपनी टीचर्स को याद रखते हैं, गिफ्ट करते हैं या फिर उनको जो है अप्रिशिएट करते हैं। तो मेरे लिए इतना भी काफ़ी होता है कि आप लोग मुझे सब्सक्राइब कर देते हैं, लाइक कर देते हैं, लेकिन उन्होंने ये एडिशनल मुझे गिफ्ट दिया है कि मुझे कहा कि थंबनेल आपको मैं बना देता हूँ, तो बहुत अच्छा उन्होंने थंबनेल बनाया। तो किसी को भी अगर वो चाहिए उनसे काम, डिजिटल वो है graphic designer है बहुत अच्छे, तो आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम अपने मेन टॉपिक की तरफ जाते हैं टाइम वेस्ट किए बगैर, क्योंकि वीडियो लेंथी होने वाली है। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक। सबसे पहले जो लेक्चर है, मैंने टॉपिक लिखा है, इधर लेक्चर ही आता है, टॉपिक और लेक्चर एक ही बात होती है। Introduction to set and logic, इसमें से मैंने जो है मुझे इंपॉर्टेंट जो चीज़ें लगी वो मैंने स्टार्ट ली है, ठीक है। एक्सियम क्या होता है, कोई भी statement that consist true without any logical, ठीक है, लॉजिक नहीं होता उसमें, ठीक है, यहाँ तक है। फिर बेस्ड ऑन ऑब्जर्वेशन, ठीक है, कोई भी स्टेटमेंट हो जिसमें लॉजिक की ज़रूरत नहीं हो, मैथ्स तो ज़्यादातर लॉजिक होती है ना कि ये चीज़ ऐसी हुई थी ऐसी हुई, कोई स्टेटमेंट जो लॉजिक के बगैर हो, जो हमें ऑब्जर्वेशन से पता चले, उसको हम एक्सियम कहते हैं। एमसीक्यूज़ में ये आ सकता है, इसलिए मैंने मेंशन कर दिया था। मैं एमसीक्यूज़ की भी वीडियो इसके बाद अपलोड करूँगी इंशाल्लाह। बहुत कम टाइम है आपका, परसों से थर्टी से पेपर स्टार्ट है, तो कोशिश कर रही हूँ कि आज ही M T H two zero two की भी वीडियो मैं अपलोड करूँ प्रिपरेशन की, क्योंकि बहुत ज़्यादा कोर्स है और लिखने में मुझे टाइम लग रहा है। समझाना तो ये समझा चुकी हूँ सारी चीज़ें, लेकिन सारा कलेक्ट करके लिखने में मुझे टाइम लग रहा है, तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि टू ज़ीरो टू की भी आज ही अपलोड कर दूँगी, कल आप लोगों के लिए एम सी क्यूज़ की वीडियो अपलोड करूँ, ठीक है। तो अब इसमें जो है एग्जियम क्या होता है, हमारे पास बेस करता है ऑब्जर्वेशन पे, जैसे two plus three is equal to five. अब हमें पता है कि ये टू प्लस थ्री फाइव ही होगा, हमने इसमें कोई लॉजिक की ज़रूरत नहीं है, तो इस वजह से इस तरह की जो स्टेटमेंट होती है उसको हम कहते हैं कि ये क्या है, एक्सियम है हमारे पास। प्रूफ क्या होता है, दूसरी तरफ प्रूफ के लिए लॉजिकल एविडेंस चाहिए होता है। कोई भी बात होती है हमें उसके लिए एविडेंस देना होता है कि ये कैसे आई, ये कहाँ से आया, ठीक है। जैसे भी कोई थ्योरम्स होते हैं, ज़्यादातर उनके प्रूफ्स होते हैं, तो उसमें हमने लॉजिक बनाना होता है कि ये चीज़ इधर से आई है और ये इधर से आई है, ये इसको बिलोंग करती है, ये इसको बिलोंग करती है, तो ऐसे करके हमें प्रूफ जो है करना होता है प्रूफ, ठीक है। बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ सेट। अब सेट इंट्रोडक्शन टू सेट है ना, तो सेट में हम पढ़ेंगे कि क्या होता है सेट। पहले क्या होता है, कलेक्शन ऑफ एनीथिंग, कोई भी चीज़ हो, सेट हो, कलेक्शन ऑफ डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट, मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट हो उनका जो कलेक्शन करें ना तो उसको सेट कहते हैं। अब यहाँ मैंने टाइप्स लिखी हैं कुछ सेट, अब मैंने जो है एग्जांपल नहीं दी सेट की क्योंकि आपको पता है set of fruit, set of season, set of jewellery box या सेट ऑफ क्लॉथ्स, इस तरह के जितने भी सेट्स होते हैं वो आपको पता है सेट्स होते हैं, ये एक ही कैटेगरी हो उनकी, या डिस्टिंक्ट भी हो सकती है। तो अब हमारे पास यहाँ मैंने टाइप्स लिखी हुई है सेट की। टाइप्स में, टाइप्स नहीं सॉरी, एक होती है हमारे पास सेट टेबुलर फॉर्म में। टेबुलर मतलब जिसमें टेबल्स होती है ना, टेबल्स नंबर की फॉर्म में होती है ना, तो उससे याद रखिए कि जो भी वन टू थ्री फोर कोई six seven eight nine ten कोई भी हो सकता है नंबर, उसको टेबुलर फॉर्म कहते हैं। दूसरी एक होती है हमारे पास इंग्लिश फॉर्म में होती है, डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में, तो इसको हम डिस्क्रिप्टिव फॉर्म कहते हैं। जैसे set of first five alphabet या कोई भी ले सकते हैं कि set of first even number, five even number, odd number, कुछ भी ले सकते हैं। तो जो डिस्क्रिप्शन की फॉर्म में होती है, डिस्क्राइब किया होता है, उसको हम डिस्क्रिप्टिव फॉर्म कहते हैं। और जो इस तरह होती है x such that x is even number, और हमें आगे इसको सैम्पल्स में दिए होते हैं, इसको टेबुलर फॉर्म कहते हैं, ठीक है। ये आगे हमारे पास प्रूफ में भी यही फॉर्म यूज़ होती है। हम पहले एक्स लेते हैं, किसी भी नंबर, किसी भी चीज़ को एक्स कंसिडर करते हैं और ऐसे लाइन लगाते हैं कि सच that, फिर एक्स को बताते हैं कि एक्स क्या है। एक्स जैसे कि इवन नंबर है, बिलोंग करता है, इसको साइन को बिलोंग कहते हैं, और नेचुरल नंबर, ये नेचुरल नंबर का साइन है तो हमने कह दिया नेचुरल नंबर है। और आगे हमने बता दिया कि एन जो है एक्स वन से बड़ा है, एक्स की जिसकी तरफ ये मुँह खुला होता है ना, ऐसे कहते हैं हम उसको बड़ा कहते हैं जिसकी तरफ हो। अब एक्स की तरफ है तो मतलब एक्स बड़ा है, बड़ा होगा वन से, और कहाँ तक होगा, टेन तक होगा, और टेन इंक्लूड है। इक्वल ये नीचे जिसकी लाइन होती है उसका मतलब होता है कि इक्वल भी है। तो हमने अब सेट बनाना, अगर हमें इस तरह फॉर्म दी और का सेट बनाना हो तो हमने नेचुरल नंबर लेने, वन से नहीं स्टार्ट होगा क्योंकि वन इसमें इंक्लूड नहीं है। तो आपने क्या करना है, टेन ये लाइन होती है ना, तो इसका मतलब होता है कि ग्रेटर देन और इक्वल, मतलब इक्वल इंक्लूड होगा। तो हमने सेट बनाना है, वन नहीं इंक्लूड करना क्योंकि वन में इक्वल नहीं है, और एक्स बड़ा है वन से, तो हम टू से शुरू करेंगे, ठीक है। Three four five six seven eight nine और टेन भी होगा इंक्लूड क्योंकि टेन के नीचे इक्वल भी है, ठीक है। तो यहाँ तक का हमारा सेट बन जाएगा। ऐसे भी आ सकता है, ये बहुत कह नहीं सकते कि आ सकता है पेपर में, लेकिन शायद आ भी जाए इस तरह के शॉर्ट क्वेश्चन कि आपको ये फॉर्म दी और कहा हो कि ये बनाए, तो आपने ऐसे बनाना।
ठीक है। दूसरा आता है set empty set. Empty set आपको पता है जिसमें कोई ना हो, तो set contain no element. Empty set ऐसे भी आप शो कर सकते हैं, ऐसे पैरेंथेसिस बनाए और बीच में कुछ ना हो। और ये जो फाइव का सिंबल होता है इसको भी एम्प्टी सेट कहते हैं। और एक और बात कि एम्प्टी सेट हर सेट में इंक्लूड होता है, किसी सेट में अगर लिखा ना हो ना, अब यहाँ पे एम्प्टी नहीं लिखा हुआ है लेकिन इसमें एम्प्टी सेट इंक्लूड होगा। ये एक बात होती है इसकी कि जब भी कोई सेट हो, जैसे हमने अब कॉमन लेना है, कोई सेट इंटरसेक्शन करना होता है, ये एक सेट है और इसमें वन टू है और इसमें कुछ भी नहीं है, तो इसका इंटरसेक्शन क्या आएगा, एम्प्टी सेट आएगा, क्योंकि इस सेट में तो एम्प्टी सेट मौजूद है ना, और इंटरसेक्शन में हम कॉमन लेते हैं तो इस दोनों का इंटरसेक्शन हमारे पास एम्प्टी सेट आएगा, ठीक है। तो हर सेट में एम्प्टी सेट मौजूद होता है, ये बात याद रखनी है आपने, ठीक है। यूनिवर्सल सेट क्या होता है, वो सेट जो बड़ा सेट होता है, लार्जेस्ट सेट जिसमें सारे सेट होते हैं। जैसे अब हमारे पास रियल नंबर होता है ना, रियल नंबर, उसका सेट सबसे बड़ा सेट होता है, जिसके अंदर क्या होता है हमारे पास नेचुरल नंबर का भी सेट आ जाता है, इंटीजर भी आ सकते हैं हमारे पास, positive integer, negative integer Z से शो होता है, और होल नंबर भी आ सकते हैं हमारे पास, इवन नंबर भी आ सकते हैं, और नंबर भी आ सकते हैं, सारे नंबर जो हैं रियल नंबर में। तो हमारे पास रियल नंबर का सेट क्या हुआ, यूनिवर्सल सेट हुआ, बड़ा सेट जिसमें सारे सेट आते हैं, ठीक है। अब सब सेट क्या कहते हैं, सब सेट का मतलब होता है कि बड़े सेट के अंदर से जो उसकी हम पेयर्स बना लेते हैं, मतलब जैसे कि एक क्लास है उसमें से हम ग्रुप्स बना लेते हैं ना, तो वो ग्रुप्स जो होते हैं वो बड़े सेट के सब सेट होते हैं। जैसे आप रियल नंबर का सेट के ये सारे सब सेट होंगे, natural number, integers, even number, odd number, ये सारे रियल नंबर के सब सेट हैं, ठीक है। Every element of A is in B, then A subset of B. एक तो सबसेट पहले आपको पता चल कर क्या होता है, और हम अब कह सकते हैं ए बी का सबसेट तब है जब ए के सारे मेंबर्स बी में हों। ए में वन टू है और ठीक है, और बी में हमारे पास वन टू और थ्री है, तो ए के मेंबर सारे बी में है ना, वन टू भी है और थ्री तो बी का अपना है, तो हम कह सकते हैं कि ए सबसेट है बी का, लेकिन बी ए का सबसेट नहीं है क्योंकि बी के तो थ्री भी है, इसमें तो थ्री नहीं है, ठीक है। तो ये वाली बात होती है कि सबसेट एक दूसरे का तब होता है जब उसके सारे एलिमेंट दूसरे में हों। नेक्स्ट हमारे पास आता है लेक्चर नंबर टू, उसमें से हम चीज़ें देखेंगे। इसमें हमारे पास आता है set operation and Venn diagram. Set operation आपको पता है कि क्या होता है, यूनियन, इंटरसेक्शन, डिफरेंस लेना, कॉम्प्लीमेंट लेना, ये सारे जो होते हैं इनको हम सेट ऑपरेशन कहते हैं। सबसे पहले यूनियन आपको पता है, बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं यूनियन कैसे होता है। <clears throat> दो सेट दिए हैं, एग्जाम्पल जो है हर एग्जाम्पल दूसरे से अलग होगी या सेम भी हो सकती है, तो ये नहीं कहना कि इसमें ये वाला आपने यूज़ किया, इसमें ये, ठीक है, क्योंकि मैंने हर एग्जाम्पल का आप आंसर देखें, ये मत देखें कि अब इंटरसेक्शन में आपने ये दो ये नहीं लिया हुआ, मैंने हर एग्जाम्पल दूसरे से चेंज रखी है या तो कहीं पे सेम भी हो सकती है, आपने उस एग्जाम्पल का आंसर चेक कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि पीछे क्वेश्चन में भी ऐसे ही हुआ है कि मैंने हर टॉपिक के लिए अलग एग्जाम्पल यूज़ किया और मुझे बच्चों ने कहा कि आपने तो पीछे ये यूज़ किया था, तो हर एग्जाम्पल चेंज भी हो सकती है, ठीक है। अब यहाँ पे वन फोर थ्री है और टू फोर एट है। यूनियन का मतलब इकट्ठा करके लिखना, तो आपने इकट्ठा करके लिखा वन टू फोर थ्री और एट, इसमें भी इसमें फोर है और इसमें भी फोर है, दो दफ़ा जो होता है उसको हम दो दफ़ा नहीं लिखते जब भी इकट्ठा करके लिखें, तो हमने फोर को एक ही दफ़ा लेने दिया, ठीक है। इंटरसेक्शन का मतलब होता है कि कॉमन लेना है, दोनों में क्या कॉमन है, इसमें टू है और इसमें भी टू है, फोर इसमें है इसमें नहीं है, फाइव इसमें है इसमें नहीं है, तो टू कॉमन है दोनों में, तो इंटरसेक्शन इसका क्या आ गया, टू आ गया हमारे पास। सही है। डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंस मतलब माइनस करना, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि आपको लिखा हो कि ए माइनस बी करें, आपको लिखा हो डिफरेंस, फाइंड डिफरेंस, तो आपने सी और डी दो सेट होंगे, उसका डिफरेंस कैसे लेना है? आपने माइनस करना है सी में से डी के नंबर। तो सी में से डी वाले क्या है? डी में सेवन और टू है, तो सेवन और टू माइनस कर दिया तो क्या रह गया? इलेवन रह गया। तो सी का डिफरेंस क्या आया? सी माइनस डी इलेवन आया। और अगर आपको कहा हो डी माइनस सी करें तो आपने डी में से सी के माइनस करने, तो डी में से सी के सेवन और टू माइनस हो गए तो डी में क्या रह गया? वन, तो वन आएगा, ठीक है। दोनों का डिफरेंस समझ आ गई है कि सी में से डी माइनस करेंगे तो सी सी में जो रह गए वो आंसर आएगा, और डी में से सी माइनस करेंगे तो डी में जो रह गए वो आंसर आएगा, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट ऐसे होता है, ए फॉर एग्जांपल उसके ऊपर ऐसे लाइन सी हो ना, या सी लिखा हो तो उसको हम कॉम्प्लीमेंट कहते हैं। और कॉम्प्लीमेंट फाइंड कैसे होता है कि हमारे पास यूनिवर्सल सेट होता है, उसमें से हम जो भी सेट हो, set A B C D कुछ भी हो सकते हैं, उसको हम माइनस करने, माइनस करना आपने ऊपर देख लिया कैसे होता है, यहाँ पर भी दोबारा कर लेते हैं। यूनिवर्सल सेट में से हम कोई भी सेट दिया हो उसको माइनस कर दें तो जो आंसर आएगा ना वो हमने यू वाला लिखना है, ठीक है, यू वाला, क्योंकि जो माइनस कर रहा हो ना पहले वाले का एलिमेंट लिखते हैं। डी होगा डी माइनस तो डी में जो रह गए वो हमने लिखना है, तो you minus D है तो यू में जो रह गए वो आंसर आएगा। तो हमने क्या क्या माइनस कर लिया, इस वाले नंबर थ्री माइनस कर लिया इसमें है, फाइव माइनस कर लिया इसमें था, तो क्या रह गया वन टू और फोर रह गया। तो हमारे पास आंसर क्या आ गया वन, अच्छा वन भी माइनस होता है क्योंकि इसमें वन है ना और इसमें भी वन, तो वन भी कट गया, टू और फोर, तो हमारे पास टू और फोर आंसर आ गया, ठीक है। अब हमारे पास आता है ए यूनियन एम्प्टी सेट। तो ये बहुत सारे हमारे पास दिए हुए ए यूनियन यून ए का सेट दिया होगा तो वो आपने जल्दी से सॉल्व करके बता देना है कि उसका क्या आंसर आता है। अगर एम सी क्यूज़ में पूछा हो कि ए यूनियन एम्प्टी सेट क्या होता है तो आपने एग्जाम्पल कोई सी खुद से बनानी है। ए लेना है सेट वन टू थ्री है और इंटरसेक्शन यूनियन लेना है एम्प्टी सेट, तो इन दोनों में कॉमन यूनियन अगर इनका करें तो यूनियन में इकट्ठा करके लिखते हैं तो वन टू थ्री, तो ये देखिए ए ही सेट, ए सेट वापस आ गया ना, तो आपने लिखना है कि ए यूनियन एम्प्टी सेट क्या आता है, ए ही आता है। इसी तरह आपसे इंटरसेक्शन का भी पूछ सकते हैं कि ए इंटरसेक्शन एम्प्टी सेट क्या आता है, तो आपने इसी तरह इंटरसेक्शन लिखना है और यहाँ बीच में इंटरसेक्शन लिखना है, और इंटरसेक्शन में आपको पता है कि कॉमन लेना है तो दोनों में कॉमन कुछ नहीं है तो एम्प्टी सेट आता है, तो आपने लिख लेना ए इंटरसेक्शन ए क्या होता है, एम्प्टी सेट के इक्वल ही होता है, ठीक है। इसी तरह आपको ए यूनियन ए भी पूछ सकते हैं, ए यूनियन यूनिवर्सल सेट भी पूछ सकते हैं, कुछ भी पूछ सकते हैं। तो आपने फटाफट एग्जांपल बनानी है, खुद ही थोड़ी छोटी एग्जांपल बनानी है कि वन टू ले ले नंबर और दूसरे में भी इस तरह ही कोई भी एम्प्टी सेट आपको पता है कि खाली होता है तो खाली ले ले। अगर यू आए तो यू का सेट आपको पता होता है कि बड़ा होता है यूनिवर्सल सेट, तो आपने फिर यू में बड़े नंबर लेने हैं ए के सेट के हिसाब पे, ठीक है। तो इस तरह खुद से जल्दी से एग्जाम्पल बना के आप सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है इसी तरह इंटरसेक्शन वाला ही मैंने बता दिया कि ए इंटरसेक्शन एम्प्टी सेट करें तो ए में आपने कोई भी एग्जांपल ले ली इंटरसेक्शन एम्प्टी सेट, तो दोनों में कॉमन एम्प्टी सेट है क्योंकि मैंने आपको पीछे ही बताया है कि जो सेट भी हो उसके अंदर एम्प्टी सेट जो होता है हमारे पास लाजमी होता है, तो इसलिए एम्प्टी सेट इनका कॉमन आ गया, ठीक है। इस तरह ये सारे ऑपरेशन हैं हमारे पास सेट के। अब हमारे पास वेन डायग्राम आती है। वेन डायग्राम मतलब इस तरह की पेपर में तो नहीं आती, लेकिन फिर भी मैंने कहा ये चीज़ छोड़वाऊँ नहीं, आपको ये भी करवाऊँ। वेन डायग्राम आपके पास एक रेक्टेंगल होता है जिसमें यू कोने पे इसलिए लिखते हैं कि ये पूरा बड़ा सेट या रेक्टेंगल का जो है वो यूनिवर्सल सेट है, बड़ा सेट होता है ना, और उसके अंदर बहुत सारे सेट होते हैं। तो हमारे पास सेट ए और सेट बी अगर दूर दूर है तो इसका मतलब कि ये डिसजॉइंट सेट है। या तो आपको कह सकते हैं कि डिसजॉइंट सेट बनाए तो आपने इनको अलग अलग करके बनाना है, और अगर आपको इस तरह दिया हो तो आपने बताना है कि ये डिसजॉइंट सेट है। दूसरा, अगर आपको पास इस तरह सेट हो और पूरा अंदर से लाइन हो तो मतलब आपको कि ये यूनियन हो रहा है, क्योंकि यूनियन में इकट्ठा करके लिखते हैं ना, तो इसके अब अंदर इस तरह लाइन से मतलब कि ये यूनियन है। और इंटरसेक्शन का मतलब कि कॉमन लेना है, तो कॉमन वाला पार्ट इनका सिर्फ बीच वाला है, तो इस तरह अगर ये बीच, बीच वाला शेड हुआ तो आपने कहना है कि ये इंटरसेक्शन है। और अगर आपको कहा हो कि इंटरसेक्शन की वेन डायग्राम बनाए तो इंटरसेक्शन में आपने फिर इस तरह करके पेंट पे जाना है, पेंट पे आपने इस रेक्टेंगल बनाना है, सर्कल दो बनाने हैं, बीच वाला एरिया है उसको कलर कर देना है, ब्लैक कर दें जो भी शेड है, और फिर बता दें कि ये इंटरसेक्शन की है। वहाँ से आपने क्या करना है, इस फाइल को सेव करना है अपने पास, उसमें फाइल में डॉक्यूमेंट्स में कर लें या तो डाउनलोड्स में कर लें, सेव कर लें, और फिर वो वहाँ से कॉपी करनी है आपने जो आपके पास आ जाएगा, और आपने फिर अपने एग्जाम सॉफ्टवेयर पे उसको पेस्ट करना है कंट्रोल वी दबा के, ठीक है। कॉपी के लिए कंट्रोल सी दबाते हैं और पेस्ट के लिए कंट्रोल वी दबाते हैं। मेरे पास टाइम हुआ तो मैं ज़रूर आपको बता दूंगी, एक वीडियो बना दूंगी कि पेपर कैसे आपने उस पर करना है कंप्यूटर पे, क्योंकि टाइम कम होता है तो आप लोगों को ये चीज़ें पता हो तो आप लोग जल्दी से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो आपने फिर जो है इसको पेश करना है तो हो जाएगा। और दूसरा कि कॉम्प्लीमेंट अगर फाइंड करना है तो कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, यू माइनस ए, तो यू का सेट है उसमें से ए माइनस हो गया तो हमने यू के शेड कर लिया और ए को छोड़ दिया कि ये निकल गया, तो इस तरह ये यू माइनस ए का वेन डायग्राम है, ठीक है। ये इतनी थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट हमारे पास आता है लेक्चर नंबर थ्री, और इसमें हमारे पास अलजबरा ऑफ सेट्स आते हैं। अलजबरा, अब इसमें हमारे पास थोड़े से प्रूफ हैं और प्रॉपर्टीज़ हैं कुछ, ठीक है। तो ये मैंने सारी प्रॉपर्टीज़ नहीं करवाई, बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ हैं और बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये बच्चों को कंफ्यूज कर रहा था कि ये कहाँ से आया। ये बिल्डर फॉर्म है, मैंने आपको स्टार्ट में कह दिया था कि बिल्डर फॉर्म जो होती है वो यूज़ होगी आगे प्रूफ में। तो ये जो जिसमें मुझसे ज़्यादा क्वेश्चन किए गए, एक कॉम्प्लीमेंट लॉ था, एक डिमॉर्गन लॉ, उसके बारे में पूछा गया, ज़्यादा उसमें सवाल हुए तो वो मैंने दोबारा करवाया। उसके अलावा ये जो आइडेम्पोटेंट लॉ है और एसोसिएटिव लॉ, इसको भी थोड़ा सा मैंने सॉल्व करवाया कि <clears throat> मैंने वहाँ पर इंटर यूनियन वाले सॉल्व किए थे और आप लोगों ने को, को दिए थे कि आप लोग इंटरसेक्शन वाले करें, लेकिन बहुत से स्टूडेंट्स ने कहा कि हमसे नहीं हो रहा, तो मैंने इसमें इंटरसेक्शन वाले करवाए हैं, ठीक है। अब आपको लॉ पहले पता होगा या तो लॉ दिया होगा तो आपको कहा होगा कि इसका आपने प्रूफ करें, ठीक है। तो प्रूफ कैसे है, आइडेम्पोटेंट लॉ का है A union A is equal to A, और इंटरसेक्शन के लिए भी यही है कि A intersection A is equal to A. अब दोनों का प्रूफ मैं यहाँ पे बीच में लाइन लगाई है और दोनों का प्रूफ ऐसे आपको बताती हूँ कि दोनों साथ साथ आप लोग देखें, ठीक है। तो अब यहाँ पे पहले हमने लेफ्ट हैंड साइड लेनी होती है, ये वाली साइड लेनी होती है, ठीक है। इधर भी ये लेंगे और इधर भी ये, कि इस साइड से हमारे पास ये साइड बन जाए। तो हमने क्या किया, ए यूनियन ए लिखा और हमने इसको बिल्डर फॉर्म में बनाना है। जैसे कि हम कोई भी सेट हो उसको हम डिनोट कर देते हैं एक्स से कि ये बिलोंग करता है एक्स को, एक्स कोई भी आर्बिट्री नंबर ले लेते हैं, हम लेट करते हैं, इसलिए हम वाई भी ले सकते हैं, जेड भी ले सकते हैं, लेकिन एक्स ज़्यादा यूज़ होता है तो इसलिए हमने एक्स ही लिया, ठीक है। अब हम कह देते हैं कि यूनियन है ना ए और ए, तो एक्स हमने कोई नंबर लिया है जो ए को बिलोंग करता है, तो एक्स सच डैट हमने सब में लगाना होता है, ठीक है, एक्स सच डैट, और फिर हमने लिखा कि एक्स बिलोंग करता है इस ए को ठीक है, तो हमने लिख लिया x belong to A. Union की जगह और आता है हमेशा और इंटरसेक्शन की जगह एंड आता है हमारे पास, ठीक है। तो हमने यूनियन की जगह और लगाया और फिर हमने लिख दिया दोबारा से कि एक्स बिलोंग करता है इस ए को भी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि एक्स सच that सब में आता रहेगा, एक्स सच that सब में आता रहेगा और बिलोंग वाली चीज़ें जो है कंबाइन होती रहेंगी। तो इसका मतलब है कि ए और ए दोनों ए ए है ना, तो इसका मतलब है कि एक्स एक दफ़ा हमने लिख लिया, बिलोंग दो दफ़ा था तो एक दफ़ा लिख लिया, और ए एज it is और की जगह यूनियन ले आए और इस ए की जगह हम दोबारा ए ले आए, ठीक है। तो इसका क्या मतलब, ए यूनियन ए का मतलब कि वो ए का ही सेट ही आता है। आप एग्जांपल भी जल्दी से अगर कर लें, वन टू थ्री है और आपने इसका यूनियन इसके साथ ही लिया है वन टू थ्री, तो आपके पास ए सेट ही आएगा, वन टू थ्री आएगा, क्योंकि दो दो दफ़ा तो हमने नहीं लिखना होता ना one two three one two three, तो इसलिए हमारे पास वन टू थ्री आता है। तो हमने इसलिए कह दिया कि ये ए के इक्वल ही आता है, ठीक है। इंटरसेक्शन के लिए आपने वही सेम प्रोसेस करना है, लेकिन इंटरसेक्शन के लिए हम क्या कहते हैं, एंड यूज़ करते हैं, तो हमने और की जगह एंड लगाना है। एज it is ही होगा सारी चीज़ें, x such that x belong करता है इस ए को, इन इंटरसेक्शन की जगह एंड आ गया और फिर एक्स बिलोंग करता है ए को। ये ई वाला जो साइन होता है ना, ये बिलोंग का होता है। फिर हमने कह दिया एक्स सच that x इन दोनों को बिलोंग कर रहा है, तो इसका मतलब है कि एक्स बिलोंग करता है ए, एंड की जगह इंटरसेक्शन और ये वाला ए एज it is आ गया, ठीक है। और ये पूरा ए इंटरसेक्शन ए का मतलब है कि वो ए का सेट ही आ रहा है हमारे पास, दोनों में कॉमन, तो दोनों की चीज़ें इकट्ठी करके लिखेंगे ना, मतलब कॉमन दोनों में सेम एलिमेंट्स ही आ रहे हैं, वन टू थ्री है, इसमें भी वन टू थ्री, तो दोनों के कॉमन वन टू थ्री आ रहे हैं, तो इसलिए ये भी प्रूव हो गया, सही है। ये पेपर में आते नहीं है, लेकिन आपने समझना ज़रूर है कि अगर आ गई तो आप लोग ऐसे ब्लैंक फेस लेके ना बैठे हों। एसोसिएटिव लॉ है, इसमें भी हमारे पास दो साइड्स हैं। मैंने ये वाला प्रूफ करवाया क्योंकि मैंने जो हमारी अपना लेक्चर है ओरिजिनल, उसमें मैंने ये वाला प्रूफ करवाया था, तो इसमें अभी मैंने ये वाला आपको लेकर बात दिया, ठीक है। अब लॉ क्या है, A union B union C. अगर हम बाद में बी यूनियन सी को ब्रैकेट में लें तो वो उसी के इक्वल होगा कि अगर हम ए और यूनियन बी का ब्रैकेट ले लें, ठीक है। पहले ब्रैकेट लगाएं या बाद में लगाएं, दोनों का आंसर सेम ही आता है। और इंटरसेक्शन के लिए भी यही है कि पहले ब्रैकेट लगाएं या बाद में लगाएं, एक ही आंसर आता है। तो मैंने इंटरसेक्शन वाला लिया, A intersection B intersection C है, ठीक है। ये बी इंटरसेक्शन सी लिखा हुआ है, ए इंटरसेक्शन। अब हमने क्या किया, वैसे ही लिखना है एक्स सच that, तो सब में ही हमने लिखना होता है, तो एक्स सच that लगा दिया। अब हमने सबको बिलोंग करना है कि एक्स किस किस को बिलोंग कर रहे हैं, और इंटरसेक्शन की जगह हमने क्या लगाना है, एंड लगाना है। तो पहले हमने ब्रैकेट वाली जो पहले इस तरह है ना कि एक्स बिलोंग किसको कर रहा है, ए को, तो हमने पहले लिख दिया एक्स बिलोंग कर रहा है ए, फिर इंटरसेक्शन की जगह एंड डाल दिया, और फिर ये पूरा ब्रैकेट है ना, तो हमने इसको कह दिया कि एक्स इस पूरे को बिलोंग करता है, x belong A intersection B. अब हमने इसको खोलना है, ठीक है, बी को अलग कर देना और सी को अलग कर देना है। तो x such that x belong to A as it is आ गया, एंड भी एज it is आ गया, एक्स बिलोंग बी इसको पहले खोल दिया और इंटरसेक्शन की जगह एंड आ गया, और एक्स बिलोंग सी इसको भी अलग कर दिया हमने, सही है। अब हमने क्या कर दिया कि एंड एंड तीनों में है, और इसका मतलब ये है कि एक्स जब इसको भी बिलोंग कर रहा है, इसको भी कर रहा है, इसको भी कर रहा है, तो हम इन दोनों को इकट्ठा करके भी लिख सकते हैं ना कि x such that x belong कर रहा है ए इंटरसेक्शन एंड की जगह इंटरसेक्शन बी, इसको हमने इकट्ठा करके लिख दिया, and A x belong to C अलग अकेला लिख दिया। तो इसका मतलब ये है कि x A intersection B एंड की जगह इंटरसेक्शन और सी, ये एज it is आ गया, ठीक है। एक्स बिलोंग हमने हटा दिया उसको इकट्ठा करके, तो ये देखिए ये दूसरी साइड यही बन गई है हमारे पास, ठीक है। ये पेपर में आते नहीं है, लेकिन आप लोगों को मैं ये चीज़ बता दूँ, प्रूफ जब भी इस तरह करने होते हैं, अगर ये वाले प्रूफ हों, ठीक है, बिलोंग वाले टेबुलर फॉर्म में, तो आपने इस तरह ही लिखना होता है। जो जो वैल्यूज़ होती हैं उसको बिलोंग करना होता है एक्स को, कि एक्स इसको बिलोंग कर रहा है, एक्स इसको, और इंटरसेक्शन की जगह एंड लगाना होता है, यूनियन की जगह और लगाना होता है, और एंड पर फिर आपने दूसरी साइड को ही डाल देना होता है। इसमें कोई इतना मुश्किल चीज़ नहीं है। स्टार्ट आप इस साइड से करते जाएंगे और एंड पर फिर आप इस साइड को बनाते जाएंगे, सही है, जैसे कि ये साइड बन गई है। अब हमारे पास एक कॉम्प्लीमेंट लॉ होता है, A union A complement is equal to C और A intersection A complement is equal to empty set. ये इंटरसेक्शन का है, ये यूनियन का। मैंने यूनियन का पीछे करवाया था इसलिए यहाँ पर इंटरसेक्शन वाला करवा रही हूँ। अब आपने इंटरसेक्शन के लिए लेफ्ट हैंड साइड लेनी होती है, ये वाली साइड ली, ये वाली बनानी है आपने। अब इसका क्या मतलब है कि ए एक्स सच that तो सब में लिखते होते हैं, एक्स बिलोंग कर रहा है किसको, ए को, इंटरसेक्शन की जगह एंड आ गया और एक्स किसको बिलोंग कर रहा है, ए कॉम्प्लीमेंट को, ए कॉम्प्लीमेंट लगा दिया। अब जब भी आपके पास कहीं पे भी हो कि एक्स बिलोंग करता है ए कॉम्प्लीमेंट को, तो उसका मतलब उसका इन्वर्स क्या होता है कि एक्स ए को बिलोंग नहीं करेगा। जब भी कॉम्प्लीमेंट बिलोंग कर रहा होता है ना, तो उसका उल्टा होता है कि ए सेट, ओरिजिनल सेट वो बिलोंग नहीं करता, क्योंकि किसी सेट में अगर कॉम्प्लीमेंट आता है तो ए नहीं आएगा, और अगर ए होता है तो कॉम्प्लीमेंट नहीं होगा, सही है। तो अब आपने यहाँ पे ये चीज़ पहले तो इसको ही खोल के लिख दी, अब आपने इसको दोबारा से लिखा x such that x belong कर रहा है ए को एंड एज it is. अब एक्स बिलोंग करता है ए कॉम्प्लीमेंट को, तो इसका क्या मतलब है कि एक्स बिलोंग नहीं करेगा ए को, इसको हमने ऑपोजिट लिख लिया। कॉन्ट्रोडिक्शन मतलब दोनों सिचुएशन एक ही केस में नहीं हो सकती। तो हमारे पास अगर कॉम्प्लीमेंट वाला बिलोंग कर रहा है तो दूसरा, ठीक है। तो आपने कॉन्ट्रोडिक्शन का मतलब ये होता है कि दो सिचुएशन, अच्छा ये नेक्स्ट स्टेप का, नेक्स्ट स्टेप की बात है। यहाँ पर पहले तो कॉम्प्लीमेंट की बात मैंने आपको समझा दी कि अगर कॉम्प्लीमेंट को बिलोंग कर रहा है एक्स तो वो ए को बिलोंग नहीं करेगा, तो हमने वो चीज़ यहाँ पे लिख दी। अब इस सिचुएशन को देखें, यहाँ पे एक्स सच that को तो आप इग्नोर ही करते रहें क्योंकि ये सब पे कांस्टेंट आता रहेगा, ठीक है। एक्स बिलोंग कर रहा है ए को and x does not belong to A, दोनों बातें देखिए एक सिचुएशन में तो नहीं हो सकती ना कि ए को बिलोंग कर रहा है एक्स और ए को नहीं कर रहा, तो ये कॉन्ट्रडिक्शन हो गया कि दोनों सिचुएशन एक ही ट्रू नहीं हो सकती, तो इसलिए हमने कह दिया कि ये है, क्या हो गया, एम्प्टी सेट की इक्वल। आप लोगों ने वही चीज़ एंड पे ले आनी होती है दूसरी साइड को, ठीक है। तो जब दोनों चीज़ें कोई भी कॉमन नहीं है, ए भी नहीं है, दूसरा ए भी नहीं है, तो इसका मतलब है कि एक्स किसको बिलोंग कर रहा है, एम्प्टी सेट को, तो इसका मतलब हमने यहाँ पे एम्प्टी सेट लिख दिया, ठीक है। अच्छा, यहाँ एक्स बिलोंग एम्प्टी सेट नहीं आता क्योंकि एक्स कभी एम्प्टी सेट को बिलोंग नहीं कर सकता क्योंकि वो एज अ होल एम्प्टी होता है। तो हमने एंड पर लिख दिया है कि एक्स सच that वो क्या है, एम्प्टी सेट है, जो कि हमारे पास ओरिजिनल हमें चाहिए था, ठीक है। नेक्स्ट आता है डिमॉर्गन लॉ। अब डिमॉर्गन लॉ का प्रूफ गौर से देखना क्योंकि ये बार बार आपने कहा था कि वैल्यूज़ की कैसे चेंज हो गई। तो हमारे पास डिमॉर्गन लॉ हमेशा ऐसे ही होता है कि अगर यूनियन है ब्रैकेट के अंदर और उसके ऊपर कॉम्प्लीमेंट है, तो जब हम ब्रैकेट खोलते हैं तो अंदर साइन चेंज हो जाता है। यहाँ पे यूनियन था तो दूसरी साइड पे इंटरसेक्शन हो जाएगा, कॉम्प्लीमेंट दोनों पे अलग अलग आ गया। और अगर इधर इंटरसेक्शन है तो दूसरी साइड पे क्या आ जाएगा, यूनियन हमारे पास आ जाएगा। इंटरसेक्शन का ऑपोजिट यूनियन हो गया और कॉम्प्लीमेंट दोनों पे अलग। अब हमने एक साइड होगी तो दूसरी साइड हमने प्रूव करनी होगी। ये वाली मैंने यूनियन वाली पेपर उसमें करवा दी थी अपने लेक्चर में, अब ये वाली करवाती हूँ, ठीक है। अब देखिए हमारे पास हमने लिखा है A intersection B complement is equal to A complement union B complement. Intersection था तो इधर क्या हो गया, यूनियन हो गया, ठीक है। अब हमने इसका प्रूफ करना है और हमने लेफ्ट साइड लेनी होती है तो ये रखेंगे और ये बनाने हैं हमने। तो आपने देखते रहना है कि ये कैसे बन रही है, उस हिसाब पे आपने इसको सेट करते रहना है, ठीक है। अब हमारे पास x such that as it is हम सब में जैसे लिखते हैं वही लिखा और हमने लिख लिया कि एक्स बिलोंग कर नहीं, अगर बिलोंग कर रहा है, ये भी बात आप लिख सकते हैं पहले स्टेप में कि एक्स बिलोंग कर रहा है ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट को, ठीक है। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, पहले स्टेप में दो स्टेप बना लें, या पहला step x such that x belong to A intersection B और उसके ऊपर कॉम्प्लीमेंट जो आपके पास गिवन है, जैसे हम हर किसी का बनाते हैं। फिर सेकंड स्टेप में आपने लिखना है कि अगर एक्स बिलोंग कर रहा है ए कॉम्प्लीमेंट को तो x does not belong to A intersection B complement बगैर वाला, जैसे कॉम्प्लीमेंट के साथ ए कॉम्प्लीमेंट बिलोंग कर रहा था तो ए को, ए को बिलोंग नहीं कर रहा था, तो वैसे ही यहाँ पर ए कॉम्प्लीमेंट को अगर बिलोंग करेगा पूरे ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट को, तो इसका मतलब कि एक्स नहीं बिलोंग करता ए इंटरसेक्शन बी को, ठीक है। अब हमने इसको खोल दिया, not belong को हम दोनों पे दे देंगे, ठीक है। X such that as it is रखेंगे एज it is, और एक्स बिलोंग नहीं करता ए को, इंटरसेक्शन के लिए एंड आ गया और x does not belong to B, दोनों को हमने खोल दिया, ठीक है। अब इसका मतलब ये है कि एक्स अगर इसको बिलोंग नहीं कर रहा, इसको भी नहीं कर रहा, तो इसका मतलब है कि वो उनके कॉम्प्लीमेंट को बिलोंग करेगा, ठीक है। तो हमने वही नेक्स्ट स्टेप पे लिख लिया कि एक्स बिलोंग करता है ए कॉम्प्लीमेंट को, क्योंकि एक्स बिलोंग नहीं कर रहा था ए को, और एंड की जगह और आगे जब वो चेंज हुई ना एंड, ये बात चेंज हुई ना नहीं बिलोंग करने वाली, तो हमने इसका भी चेंज कर दिया, एंड को और में चेंज कर दिया। जैसे कि आपको पता है कि एक साइड पे अगर यूनियन होता है तो दूसरी साइड पे इंटरसेक्शन होता है, एक साइड पे इंटरसेक्शन दूसरी साइड पे यूनियन, तो इसलिए एंड की जगह क्या आ गया और आ गया। और हमने यहाँ कह दिया कि एक्स बिलोंग करता है बी कॉम्प्लीमेंट को, यहाँ पे बी को नहीं कर रहा था तो बी कॉम्प्लीमेंट को बिलोंग कर रहा है। तो इन दोनों बातों का मतलब ये है कि एक्स दो दफ़ा है ना, एक्स बिलोंग ए को भी कर रहा है और कॉम्प्लीमेंट को, एक्स बिलोंग बी कॉम्प्लीमेंट को, तो हमने एक ही दफ़ा लिख लिया कि एक्स बिलोंग करता है ए और की जगह यूनियन और बी कॉम्प्लीमेंट, तो ये पूरी दूसरी साइड बन गई, कॉम्प्लीमेंट यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, ये साइड ही बन गई। तो हमने कह दिया कि ये हेंस ये प्रूफ हो गई है, ठीक है। अब दूसरा आता है ड्यूअलिटी। ड्यूअलिटी हमारे पास क्या होता है कि अगर हमारे पास कोई इक्वेशन दी हो जिसमें हमारे पास यूनियन, इंटरसेक्शन, यूनिवर्सल सेट और एम्प्टी सेट के सिंबल्स इंक्लूड हो, तो हमने उसकी उसकी ड्यूअलिटी कैसे करनी है कि उसकी सिंबल चेंज कर लेने हैं। यूनियन की जगह इंटरसेक्शन लगा देंगे, इंटरसेक्शन की जगह यूनियन लगा देंगे, uni-, union set, sorry universal set की जगह एम्प्टी सेट और एम्प्टी सेट की जगह यूनिवर्सल सेट। एग्जांपल मैं आपको छोटी सी जल्दी बता देती हूँ कि अगर आपके पास हो A union B empty set U इस तरह करके अगर कुछ भी हो, सी लगा दे, तो आपने इसको क्या करना है, ए एज it is रहेगा, यूनियन की जगह इंटरसेक्शन लग जाएगा, बी एम्प्टी सेट की जगह यू, यू का सेट लग जाएगा, फिर यहाँ पे यू, यू, अच्छा इसको आप वो कहते हैं ना, दोनों एक साथ आए हुए हैं, इसको ओ कहते हैं, ठीक है, ओ, फिर ओ के साथ सी लगा दिया और आखिर में एम्प्टी सेट लगा दिया। तो एम्प्टी सेट की जगह दोबारा क्या आ जाएगा, यू के सेट आ जाएगा। अगर यू होता तो एम्प्टी सेट। इस तरह आपने इसको चेंज कर लेना होता है, ठीक है। इस तरह का कोई क्वेश्चन अगर एमसीक्यूज में आ जाए तो आप लोग जल्दी से आपको पता हो कि यूनियन का इनवर्स इंटरसेक्शन होता है, इंटरसेक्शन का इनवर्स यूनियन होता है। यूनिवर्सल सेट का इनवर्स, यूनिवर्सल सेट क्या है, जिसमें पूरा लार्ज सेट है, तो एम्प्टी सेट इसका उल्टा हो जाएगा ना कि खाली सेट। इसी तरह एम्प्टी सेट खाली है तो उसका उल्टा क्या होगा, यूनिवर्सल सेट, ठीक है। लेक्चर नंबर फोर पे हम आते हैं कि हमारे पास आता है finite set and classes of set. अब आपको पता है फाइनाइट सेट तो पता है नाम से, जो कि काउंटेबल हो, फाइनाइट हो, जो रुक गया हो, जिसमें लिमिटेड नंबर्स हो। तो हमने एग्जांपल यहाँ पे कर दी, फाइनाइट सेट हमारे पास है वन टू थ्री फोर, ठीक है। और दूसरा हमारे पास फाइनाइट सेट इस फॉर्म में भी हो सकता है कि डॉट डॉट लगाया एंड पे नंबर, आखिरी नंबर तो हमें पता है ना, इसलिए हम इसको भी फाइनाइट सेट ही कहेंगे। इसके लिए अब हमारे पास फॉर्मूलेज डिफरेंट हैं, मैंने थ्योरम नहीं करवाए। थ्योरम अगर आपने करने हैं, टाइम है तो ज़रूर करें कि मिस ना हो कोई भी चीज़। तो लेक्चर नंबर फोर में थ्योरम्स हैं बहुत सारे, मैंने उनके फॉर्मूले सिर्फ आपके लिए लिखे हैं कि आपको पता हो कि इसका क्या मतलब है। हर थ्योरम एक फार्मूला यूज़ हो रहा है तो वो आपने पढ़ने हैं तो डिटेल में वहाँ से समझे, अदरवाइज़ फार्मूले भी आपको समझ आ जाती है ना कि आपके पास अगर दिया हो कि एन और ए यूनियन बी करें तो इसका क्या मतलब है, या एन और ए कॉम्प्लीमेंट दिया हो तो उसका क्या मतलब है। यहाँ पे मैंने वो सिर्फ समझाया मैं, अदरवाइज़ थ्योरम भी आपको करने ज़रूरी है, टाइम हो तो ज़रूर करेगा, ठीक है। अब हमारे पास देखें तो फॉर्मूला है एन मतलब नंबर्स, ठीक है, ए यूनियन बी में कितने नंबर्स हैं, तो हमने क्या किया, मतलब ए यूनियन बी का मतलब यही होता है ना कि ए का सेट और दूसरा सेट दोनों को हम इकट्ठा करके लिखते हैं, ऐड कर लेते हैं। तो हमने क्या कर दिया, number of A plus number of B, हमने इस तरह कर दिया, तो वो हमारे पास ए यूनियन बी आता है, ठीक है। अब ये किस, ये फॉर्मूला तब के लिए होगा जब हमारे पास डिसजॉइंट सेट होगा, सही है। डिसजॉइंट सेट क्या होते हैं, जिसमें कोई एलिमेंट सेम ना हो, ठीक है। ये उसके लिए होगा फॉर्मूला कि हमने ए के सारे एलिमेंट्स लिए और दूसरे के एलिमेंट दोनों को प्लस करना ही यूनियन होता है ना, इकट्ठा करके लिखना मतलब इकट्ठा एक साथ करके लिख लिया। तो अगर एलिमेंट फाइंड करने के टोटल एलिमेंट कितने, तो हम दोनों को ऐड करेंगे, सही है। इसी तरह अगर आपने ए कॉम्प्लीमेंट के एलिमेंट फाइंड करने हैं तो आपको पता है ए कॉम्प्लीमेंट कैसे फाइंड होता है, you minus ए होता है, तो हमने दोनों के साथ एन लगा दिया, मतलब यू के नंबर्स माइनस ए के नंबर, तो हमारे पास एन ए कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास डिफरेंस है ए डिफरेंस बी, डिफरेंस का मतलब आपको पता है कि माइनस करना होता है, तो आपने कैसे लिखना है, दोनों के साथ ए माइनस बी के साथ दोनों के साथ एन एन लगा दिया। इसी तरह अगर आपके पास दोबारा यही चीज़ दोबारा दूसरा फॉर्मूला है एन ए यूनियन बी है और आपके पास फाइनाइट सेट है जिसमें कि आपको कहा, कहा तो नहीं हो लेकिन आपको ये पता हो कि दोनों में कुछ एलिमेंट सेम भी हैं, तो उसके लिए फार्मूला होता है A number of A plus number of B minus N A intersection B. A intersection B मतलब जो कॉमन एलिमेंट है उसको हम अलग करेंगे, टोटल में से वो कॉमन एलिमेंट माइनस करेंगे, ठीक है। ये फाइनाइट सेट के लिए फॉर्मूला होता है। डिसजॉइंट हो तो उसमें तो कुछ सेम नहीं होगा ना कि आप माइनस करें, और जॉइंट हो मतलब अगर फाइनाइट सेट हो तो उसमें ऐसा भी हो सकता है कि कुछ नंबर सेम हो तो हमने उन सेम नंबर्स को माइनस करना होता है, ठीक है। इस तरह ये होता है सॉल्व। ये इसका हर एक की एग्जाम्पल है थ्योरम्स में, तो वो आपने करनी है तो वहाँ से ज़रूर कीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा आता है classes of set. Classes of set आपको पता है कि क्लास क्या होती है। नंबर अब अगर आपको दिया हो और उसकी आपको क्लास बनाने को कहा हो तो क्लास आपने कैसे बनानी होती है, इस इस चीज़ से क्लास शुरू होती है, ठीक है, ये वाला ब्रैकेट होता है। तो हमने इसकी डिफरेंट क्लासेस बना ली। इन्होंने हमें रिस्ट्रिक्शन दी है कि कंटेन थ्री एलिमेंट्स, कि आपने ऐसी क्लास बनानी है जिसमें थ्री एलिमेंट्स हों। अब बताए नहीं गए हैं कि कौन से थ्री हो, तो आपने खुद से भी कोई भी थ्री के बना सकते हैं पेयर के। आपने ये थ्री ले लिए, कोई थ्री सिक्स एट फोर ले लिया, सिक्स फोर नाइन ले लिया, कोई भी नंबर ले लिया और उसको बड़े ब्रैकेट में डाल दिया कि ये क्लास है, ठीक है, इस सेट की ये पूरी ये सारे जो है ये क्लास है इनकी। तो आपने इस तरह कर लेना है क्योंकि आपको बताया नहीं गया कि कौन से नंबर्स हों, तो आपने खुद से बना लेनी है। और क्लास के लिए आपकी शर्त ये होती है कि ये वाला ब्रैकेट हो, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है पावर सेट। पावर सेट क्या होता है, आपको पता है कि एक सेट है और उसके कितने ज़्यादा सेट्स बन सकते हैं, उससे कौन कौन सी पॉसिबिलिटीज़ हैं कि सेट बन सके। तो हम वो कैसे करते हैं, फार्मूला एक आप याद रखें क्योंकि कभी ज़्यादा भी नंबर्स होते हैं। टू के ऊपर थ्री, मतलब थ्री एलिमेंट्स हैं तो टू के ऊपर जितने एलिमेंट्स होंगे हमने वो लिखना है, तो उसको उतनी टाइम मल्टीप्लाई करें जितने आपके पास नंबर आएगा तो उसके मतलब कि आपके पास उतने सेट्स बनेंगे, ठीक है। अब पावर सेट, अब आपने पता है कि आपके पास हर सेट में एम्प्टी सेट मौजूद होता है, तो आपने एक एम्प्टी ले लिया। अब हर एक को अलग अलग भी बना सकते हैं, फोर का अलग सेट, फाइव का अलग, अकेला अकेला सबका, फिर सबको दो दो, पहले सबको एक एक दफ़ा लिखना है, फिर सबको दो दो दफ़ा लिखना है, फिर सबको तीन तीन दफ़ा लिखना है, ठीक है। अब आपने एक एक दफ़ा फोर फाइव सिक्स लिख लिया, अब दो दो दफ़ा फोर फाइव को एक दो दफ़ा, फिर दो मतलब दो एलिमेंट्स का ग्रुप बनाना है, फिर फाइव सिक्स का बना दिया, फाइव सिक्स का, सॉरी फोर फोर फाइव और फोर सिक्स का, फोर का फाइव के साथ, फिर फोर का सिक्स के साथ, इस तरह फिर फाइव का सिक्स के साथ बनाएंगे, इन दोनों का बना लेंगे फाइव फोर सिक्स, फिर थ्री एलिमेंट की बारी, तो थ्री हमारे पास थ्री है, फोर फाइव सिक्स ही है, तो इसका एक ही दफ़ा बनेगा, ठीक है। ये और तरीके से नहीं बन सकते, तो काउंट करें टोटल एट ही होंगे, one two three four five six seven eight, ठीक है। पहले आपने सबको अकेला अकेला बनाना है, फिर सबके दो दो के पेयर बनाने हैं, फिर उसके बाद तीन तीन के पेयर, फिर चार चार के बनाने होंगे जितने आपके पास एलिमेंट्स होंगे, सही है। ये पावर सेट ऐसे आपके पास शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है कि करें। नेक्स्ट हमारे पास आता है मैथमेटिकल इंडक्शन, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये जो है लॉन्ग क्वेश्चन में लाजमी आता है मैथमेटिकल इंडक्शन का क्वेश्चन। आपके पास क्या होता है मैथमेटिकल इंडक्शन में, आपके पास दो स्टेप्स होते हैं, एक बेस स्टेप होता है और एक इंडक्टिव स्टेप होता है। बेसिस स्टेप में जो आपके पास होता है कि आपको पहले वन पी वन फाइंड करना होता है, P one is true find करना होता है, मतलब हमारे पास जो हमें वैल्यू दी होती है एन की, उसको हमने फॉर्मूले में डालना होता है और अगर वो वन के इक्वल आ जाए तो हम कह सकते हैं कि हाँ बेसिस स्टेप ट्रू है, तो फिर हम इंडक्टिव स्टेप की तरफ जाएंगे। अगर बेसिस स्टेप ही गलत हो जाए तो इंडक्टिव स्टेप हम नहीं कर सकते, ठीक है। अब पहले तो हमने बेसिस स्टेप फार्मूला हमें दिया हुआ है, ये वाला फार्मूला है, और इसमें हमने एन की वैल्यू उन्होंने कहा है कि वन डाल सकते हैं, greater than and equal to one, तो मतलब हम इक्वल है तो इसलिए वन डाल सकते हैं। अगर सिर्फ ग्रेटर देन होता ना तो, तो एन की वैल्यू हम वन से बड़ी डालते, टू डालते, ठीक है। और अगर ज़ीरो होता है greater than and equal zero तो फिर ज़ीरो हम डालते। तो यहाँ पे इन्होंने वन कहा है तो हमने वन डालनी है एन की जगह। अब इस फॉर्मूले में हमने यहाँ पे भी वन डाला, यहाँ एन है तो यहाँ पे भी वन, टू के साथ भी एन है तो यहाँ पे भी वन और नीचे सिक्स एज it is. अब इसको सॉल्व करें तो आपके पास देखिए क्या आता है, वन प्लस वन टू आ गया और टू वन ज़ार two plus one as it is. फिर आपने इसको वन को टू के साथ मल्टीप्लाई करना है, टू वन ज़ार टू, और इन दोनों को ऐड किया तो three, six as it is, three two ज़ार सिक्स और नीचे six as it is, six one ज़ार सिक्स, सिक्स वन ज़ार सिक्स, तो आंसर वन आ गया आपके पास। तो इसका मतलब बेसिस स्टेप आपका ट्रू है, ठीक है। फिर हम इंडक्टिव स्टेप की तरफ जाते हैं। अब मैंने जो है ये एग्जांपल आपके पास जो लेक्चर नंबर फाइव में इंडक्टिव और मैंने ये करवाया ना इंडक्शन के एग्जांपल, उससे चेंज वाली लिए कि आपके पास दोबारा न्यू एग्जांपल का भी एक्सपीरियंस हो आपके पास कि कैसे कैसे क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं। जिन्होंने वो भी लेक्चर लिया है तो उनको बहुत फ़ायदा होगा, क्या उनके पास वैरायटी आ गई होगी एग्जाम्पल्स की, और उनके पेपर में अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो उनको आसानी से समझ आ जाएगी, ठीक है। तो हम लोग अब देखते हैं कि बेसिस स्टेप हमारे पास और इंडक्टिव स्टेप हम कैसे करते हैं। बेसिस स्टेप में तो हमने आपको पता है पी वन टू लिया था। अब इंडक्टिव स्टेप में हमने क्या करना होता है, एन की जगह के लगाना होता है, ठीक है। और फिर दूसरा हमने क्या करना होता है, के प्लस वन डालना होता है। अगर हमारे पास के ट्रू हो जाता है, जैसे पी वन हमने कहा था ना, पी वन क्या था, एन हम उसको लेते हैं, पी एन इज़ ट्रू, ठीक है, पहले पी एन है, फिर हमारे पास पी के लेना होता है इंडक्टिव में, और फिर के की जगह के प्लस वन को भी हमने ट्रू ही कहना होता है। अगर पी के ट्रू है तो के प्लस वन भी ट्रू होना चाहिए। अब सबसे पहले तो आपने क्वेश्चन लिखने दोबारा कि आपके पास आपकी नज़र में ही हो कि क्या क्या वैल्यूज़ है। पी एन लिखा और एन आपने डाल दिया। अब पी के किया तो जहाँ जहाँ एन है वहाँ वहाँ आपने क्या डालना है, के डालना है, ठीक है। ये एज it is ही आ गया क्योंकि इसमें कोई नंबर नहीं है। यहाँ पे एन का स्क्वायर है तो यहाँ पे के वाले में क्या होगा, के का स्क्वायर होगा। फिर यहाँ पे जहाँ जहाँ एन है वहाँ वहाँ के आ जाएगा। इधर एन है तो के आ गया, इधर एन है तो इधर के आ गया, इधर एन है तो इधर टू के साथ के आ गया, ठीक है। अब आपने पहले पी के डाला है, अब आपने के प्लस वन डालना है, ठीक है। आपने अब के प्लस वन डाला जहाँ जहाँ के था, के स्क्वायर है तो यहाँ पे के प्लस वन का स्क्वायर आ जाएगा, फिर यहाँ पे के था तो के प्लस वन आ जाएगा, इधर भी के था तो के प्लस वन आ गया, और ये वन एज it is आएगा, ये गायब नहीं हो गया, ठीक है। इस के की जगह के प्लस वन आया, फिर टू एज it is, और इस के की जगह क्या आएगा, के plus one, one as it is आएगा, और ये सिक्स डिवीजन में वैसे ही चल रहा है, ठीक है। अब आपने इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेना है। यहाँ ये भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये ज़रा सॉल्व हो रहा है, आपको नज़र आ रहा है प्लस माइनस हो सकते हैं, तो आप इसको सॉल्व कर दें। ये सारा मैंने दोबारा आप इसलिए लिखा है कि ऊपर से आ जाए, ठीक है। के plus one as it is. अब देखेंगे के है और ये दो दो दफ़ा है ना, वन प्लस वन, तो आपने इसको ऐड कर लिया तो टू आ गया। अब ये के इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो के और यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन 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 ज़ार वन तो टू क्या आ गया, सॉरी टू वन ज़ार टू तो टू क्या आ गया। अब ये टू इस वन के साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है तो क्या आ गया, टू वन ज़ार टू आ गया। टू के साथ फिर ये प्रायर ऐड हो रहा है प्लस, तो टू के साथ वन ऐड किया तो थ्री आ गया, इसलिए यहाँ पे हमने थ्री लिख दिया, ठीक है। सिक्स नीचे एज it is. अब हमने इस स्टेप को क्या करना है, आगे सॉल्व मजीद करना है। कैसे कि हम पी के प्लस वन और के वाले को इकट्ठा करके लिख लेते हैं, ठीक है। ये के वाला जो स्टेप है ये तो सॉल्व हुआ है ना, और दूसरा के प्लस वन दोनों को इकट्ठा करके लिखते हैं, और हमने सिर्फ राइट हैंड साइड लेनी है, लेफ्ट हैंड साइड नहीं लेनी, सही है कि हमने उसको सॉल्व करेंगे कि हमारे पास एंड पे ये वाली साइड बन जाएगी, ये साइड हम लेंगे और ये बन जाएगी, लेकिन कंबाइन करके लेंगे। अब कंबाइन करके कैसे लिया हमने लेफ्ट हैंड साइड ली, तो पहली पी के वाली के क्या था, के वाली वैल्यू थी, ठीक है, पी के के लिए जो थी के पी के में हमारे पास वन टू थ्री कहाँ तक था, के स्क्वायर था, और पी के प्लस वन में हमारे पास कहाँ तक था, के प्लस वन का स्क्वायर तक था, ठीक है? हमने के से रिप्लेस किया था ना तो इन दोनों को इकट्ठा करके लिखेंगे तो हमने वन टू थ्री दोनों में था तो एक साथ लिख लिया, फिर P K square plus K plus one square लगा दिया, ठीक है? दोनों को ऐड किया मतलब एक साथ करके लिख लिया। तो ये पहले ये वाला लिखेंगे और फिर ये वाला लिखेंगे। दूसरी साइड हम नहीं लिख रहे, वो हमने एंड पे प्रूव करके वही साइड आ जाएगी। अब हमने क्या किया कि आप ये देखें तो ये वाली जो पूरी साइड है ना, आपके पास पी के की इक्वल आ रही है, ठीक है? ये देखें, इस पूरी साइड के साथ हमने पी के की इक्वल वाली साइड थी, वो हमने लिख दी, ये वाली साइड देखें। ये वाली साइड, ये पूरी साइड किसकी इक्वल है? इसकी इक्वल है ना? K plus one K plus one two K plus one six तो हमने इस पूरी साइड की जगह ये वाली साइड लगा दी, ठीक है? ये देखिए हमने ये साइड लिख दी है, ठीक है? जो दूसरी साइड इससे ये साइड बन गई और ये K plus one as it is K plus one का स्क्वायर एज it is आ गया। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। सॉल्व देखने से आप लोग ये सारी मैथमेटिक हो रही है इसमें जो होती है ना, हम उसको खोलते हैं, सॉल्व करते हैं तो गौर से समझना हर स्टेप चेंज है। अब ये वाला और एग्जांपल से चेंज है। अब इसमें देखें तो क्या हो रहा है कि ये जब इस तरह की फॉर्म होती है कि दो नंबर्स होते हैं, एक के नीचे वैल्यू होती है, दूसरे के नीचे कुछ नहीं, तो हम उसका एलसीएम लेते हैं, ठीक है। इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन आ गया, तो हमने एलसीएम दोनों में से बड़ा नंबर, तो नीचे एलसीएम सिक्स आ गया, ठीक है। और ये वाला जो है मल्टीप्लाई हो जाता है, इसका ये वन इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो वन लगाने की जरूरत नहीं है, और ये सिक्स इधर मल्टीप्लाई हो गया तो यहाँ पे सिक्स के प्लस वन आ गया, ठीक है। हमने एक ही लाइन लगा दी और यहाँ वन लिखने की ज़रूरत नहीं है तो हमने इधर ही लिखने रहने दिया। अब हमने देखें तो यहाँ पे के ए प्लस वन है और इस साइड पे भी के प्लस वन दो दफ़ा है, तो हमने के प्लस वन एक कॉमन ले लिया और बड़ी ब्रैकेट लगाई तो जो चीज़ें रह गई वो लिख दी। के रह गया, यहाँ पे टू के प्लस वन रह गया, ये के तो कॉमन आ गया ना, तो इसको हमने नहीं लिखना, ये एज it is, ये सिक्स एज it is, और यहाँ पे के प्लस वन दो दफ़ा था ना, तो हमने एक तो कॉमन ले लिया और एक रह गया तो एक के प्लस वन लिख दिया, नीचे सिक्स एज it is. अब देखिए फिर सॉल्व हो रहा है, ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं आप इसमें, तो ये K plus one as it is आ गया और इसको मल्टीप्लाई कर दिया, के टू के है तो टू के स्क्वायर हो गया, दो के थे ना तो के स्क्वायर हो गया, प्लस के वन ज़ार के आ गया। इसी तरह सिक्स के सिक्स के आ गया और सिक्स वन ज़ार सिक्स आ गया, ठीक है। नीचे सिक्स वैसे ही रह गया, ये भी वैसे का वैसे। अब इसको देखें तो ये दोनों के सेम सेम है, तो इन दोनों को हमने ऐड कर लिया तो सेवन के आ गया, टू के स्क्वायर वैसे ही, ये सिक्स भी वैसे ही, ये दोनों सेम थे तो ये ऐड हो गए बीच वाला, ठीक है। अब नीचे देखें तो अब इसको देखें तो ये मैनिपुलेट हो रहा है एल्जेब्रिकली। यहाँ पे पहले देखें ये क्वेश्चन वाली आपके पास एक होती है फॉर्म जिसमें पहले टू पावर होती है, फिर वन होती है, फिर कांस्टेंट होता है, तो फिर हम उसको फैक्टराइज कर लेते हैं, खोल देते हैं बीच वाली वैल्यू को दो हिस्सों में कि एक दो ऐसे नंबर जो प्लस माइनस करें तो सेवन आए और मल्टीप्लाई करें तो इन दोनों को टू सिक्स are क्या होता है ट्वेल्व, तो मल्टीप्लाई करें तो ट्वेल्व आए हमारे पास, ये दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेल्व आए और प्लस माइनस करें तो सेवन आए। तो आपको पता है कि फोर और थ्री, फोर थ्री ज़ार क्या आता है ट्वेल्व, और फोर और थ्री को ऐड करो तो सेवन आता है, तो हमने फोर और थ्री ले लिया और प्लस था तो दोनों के साथ हमने प्लस लगा दिया, ठीक है। ये सिक्स के प्लस वन वैसे ही आ गया। तो हमने अब इसकी फैक्टराइज की, अब इसमें देखें कॉमन लेना होता है तो आप ये सारा हमने पहले पढ़ा हुआ है फैक्टराइजेशन। अब आप लोग ये ना कहना कि ये कैसे आया है, ये कैसे आया है, ये बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, वही चीज़ है फैक्टराइजेशन। जैसे हम बीच वाले नंबर का खोल देते थे दो हिस्सों में, फिर उसमें कॉमन लेते थे, वही सारी चीज़ें, ठीक है। अब इनमें देखें तो टू के कॉमन है ना, टू क्योंकि इसमें भी टू है और टू की टेबल में भी फोर आता है, तो हमने टू कॉमन ले लिया, तो टू के कॉमन ले लिया, यहाँ पे एक के रह गया और यहाँ पे टू।
टू ज़ार फोर तो टू रह गया और के तो कॉमन चला गया था इसलिए टू रह गया। यहाँ पे देखें तो थ्री कॉमन ले लिया और के और सिक्स के ज़रा आता है थ्री टू ज़ा सिक्स तो टू यहाँ पे आ गए। दोनों ब्रैकेट जब सेम होती है तो इसका मतलब होता है कि हम क्वेश्चन सही सॉल्व कर रहे हैं। टू के टू के दो दफ़ा तो एक दफ़ा लिख लिया और दूसरी साइड पे जो बाहर वाले नंबर है उनका ब्रैकेट लगा लिया। टू के प्लस थ्री ब्रैकेट लगा दिया, नीचे सिक्स एज it is और ये के plus one as it is. अब ये साइड आप देखें तो ये राइट हैंड साइड की इक्वल आ गई है। कौन सी right hand side? के प्लस वन की जो राइट हैंड साइड थी, यहाँ पे देखें ये वाली राइट हैंड के प्लस वन की राइट हैंड साइड देखें, के प्लस वन, टू के, टू के प्लस थ्री बाई सिक्स। अब ये दोनों आगे पीछे हो तो मैटर नहीं करता, ठीक है। यहाँ पे देखें टू के प्लस थ्री पहले और यहाँ पे टू के बाद में, तो कोई मैटर नहीं करता, आप इनकी जगह चेंज कर लें तो, ठीक है। तो इतना लंबा क्वेश्चन आता नहीं है पेपर में, लेकिन मैंने आपको जो लेक्चर मेन लेक्चर था उसमें छोटी छोटी वाली एग्जांपल करवाई थी। ये मैंने कहा ये ज़रा बड़ी करवाऊँ कि इससे आपके ज़्यादा अशकाल क्लियर हो जाएँ कि कैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है लेक्चर नंबर सिक्स और इसमें हमारे पास आता है real number system, order and inequality, ठीक है। अब रियल नंबर सिस्टम में हमारे पास आपको पता है रियल नंबर क्या होता है, जिसमें हमारे पास सारे नंबर्स हों, इंटीजर हो, नेचुरल नंबर हो, होल नंबर हो, रैशनल इरेशनल सारे। मैंने ये पहले ही बता दिया था आप लोगों को, तो वो रियल नंबर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास रियल नंबर सिस्टम में वो सारे नंबर्स इंक्लूड हो जाते हैं, इतना कोई समझने की चीज़ नहीं है। एमसीक्यू में शायद पूछ लें कि क्या है। रियल नंबर लाइन क्या होता है, एक लाइन होती है जिसमें मिड में जीरो होता है, एक साइड पे पॉजिटिव नंबर होते हैं, दूसरी साइड पे नेगेटिव नंबर होते हैं, तो इसको रियल नंबर लाइन कहते हैं। ऑर्डर रिलेशन क्या होता है, ऑर्डर मतलब कोई भी सेट हो उसके अंदर ऑर्डर पेयर बने होते हैं ना, दो दो सेट के। तो ए बी अगर हम ले लेते हैं तो उसका ऑर्डर रिलेशन मतलब इस तरह का ए और बी, ये जो दो सेट है ना इसको हम कहते हैं ऑर्डर, ठीक है। और रिलेशन मतलब अगर इसके रिलेशन इस तरह हो सकते हैं कि ये कैपिटल हो, कभी ए बी से बड़ा हो, कभी बी ए से बड़ा हो, कभी ए इक्वल भी हो सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए हमारे पास ये ऑर्डर तो आपके पास है A and B elements of set, if A is less than B तो हम इस तरह लिखेंगे, इसका ऑर्डर क्या होगा, A less than B, B की तरफ मुंह बड़ा होगा, ठीक है, खुला होगा। इनइक्वालिटीज़ क्या होती है, बड़ा छोटा इस तरह इनइक्वालिटी। इक्वालिटी आप पहले देखें तो इक्वालिटी ये होता है कि ए बी के इक्वल जब दोनों सेम हो, तो इनइक्वालिटीज़ के अलावा कि बी बड़ा है तो ये इनइक्वालिटी आ गई ना कि बड़ा है एक से, यहाँ पे ए बड़ा है तो ये भी इनइक्वालिटी, ए इक्वल और बड़ा है तब भी इनइक्वालिटी है, ये सारी इनइक्वालिटीज़ की निशानी है, ठीक है। यहाँ पे आप इसको एक ग्रेटर एंड इक्वल में हम इनइक्वालिटी इसलिए कहते हैं कि यहाँ पे सिर्फ इक्वल तो नहीं है ना, ग्रेटर और इक्वल है। अब नाइन ग्रेटर और इक्वल कहा हुआ है इधर, तो ये तो आप कहेंगे कि नाइन नाइन के इक्वल है, लेकिन यहाँ पे ग्रेटर का साइन यूज़ हुआ है, तो इसलिए हम इनइक्वालिटी में इसको इंक्लूड करते हैं। इक्वालिटी सिर्फ इक्वल वाली साइन होगा जिसमें आपके पास ए इक्वल टू बी लिखा हो या ए इक्वल टू ए लिखा हो, सही है, तो ये सिर्फ इक्वालिटी होती है। इसके अलावा जितनी होती है उसको इनइक्वालिटीज़ कहते हैं। इस लेक्चर में यही था। लेक्चर नंबर सेवन है absolute and distance. Absolute value आपको पता है किसी नंबर की भी क्या होती है, डिस्टेंस फाइंड करना। जीरो से रियल नंबर लाइन पे डिस्टेंट, अगर आपको कहें कि जीरो है ये रियल नंबर लाइन पे वन वन, ये प्लस वन है और ये माइनस वन, तो इसका डिस्टेंस क्या होगा, तो इसका वन से वन डिस्टेंस होगा। ये नहीं कहेंगे कि हम नेगेटिव से पॉजिटिव, क्योंकि डिस्टेंस कभी पॉजिटिव और नेगेटिव नहीं होता। तो एब्सोल्यूट वैल्यू के लिए ऐसे दो लाइन्स लगाई होती हैं और आप पूछा हो कि एब्सोल्यूट वैल्यू फोर की क्या है तो फोर ही आएगी, सही है। इसी तरह अगर माइनस फोर की भी क्या हो तो वो भी फोर ही होगी पॉजिटिव, क्योंकि डिस्टेंस तो हमेशा पॉजिटिव ही होता है ना, इसलिए इसका भी फोर होगा। इसी तरह कोई भी नंबर आ सकता है आपके पास।
सिक्स का भी पूछ सकते हैं एब्सोल्यूट वैल्यू तो सिक्स ही होगी, माइनस सिक्स की पूछें तो सिक्स ही होगी, ठीक है, कोई भी नंबर हो सकता है। अब आपको कहा हो कि डिस्टेंस फाइंड करें दो नंबर्स के बीच में, फाइव और सेवन, तो डिस्टेंस आपको पता है कि माइनस करने को कहते हैं, तो आप इस तरह भी कर सकते हैं कि डिस्टेंस फाइव माइनस इसका एब्सोल्यूट वैल्यू लें और फाइव माइनस सेवन करें तो क्या आएगा आपके पास माइनस टू, जो कि टू ही होगा। इसको फाइव में से सेवन चले गए तो माइनस टू आएगा ना, क्योंकि छोटे से बड़ा माइनस हो रहा है तो आपके पास टू ही आएगा। और आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, सेवन माइनस फाइव भी कर सकते हैं, ठीक है, एब्सोल्यूट वैल्यू तो आपके पास टू आएगा, तो उसकी भी एब्सोल्यूट वैल्यू टू ही आती है। तो इसमें मैटर नहीं करता कि पहले वो पहले हो फाइव पहले हो या सेवन पहले हो, जो भी पहले हो आपके पास आंसर पॉजिटिव ही आना है, सही है। तो आपके पास किसी नंबर का भी आपको एब्सोल्यूट वैल्यू फाइंड करने के लिए दे सकते हैं और किसी नंबर का भी डिस्टेंस फाइंड करने के लिए, डिस्टेंस में माइनस करना होता है, ये ज़रूरी नहीं कि कौन सा पहले रखे कौन सा बाद में रखे, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है इंटरवल। इंटरवल का लेक्चर आ रहा है, इसमें इंटरवल आपको पता है कि कोई भी रियल नंबर लाइन हो या कोई भी हो, आपके पास एक बड़ी वैल्यू और छोटी वैल्यू, मैक्सिमम वैल्यू या मिनिमम वैल्यू आपके पास ज़रूर हो, और अगर वो इंक्लूड है तो हम उसको कहेंगे क्लोज, इस तरह ब्रैकेट से शो करेंगे, और अगर इंक्लूड नहीं है तो हम इसको ओपन ब्रैकेट करेंगे, ठीक है। तो इस तरह का ब्रैकेट जब होता है तो उसको हम कहते हैं क्लोज इंटरवल है, कि ये बंद है दोनों तरफ से। इस तरह वाले को हम ओपन इंटरवल कहते हैं। अब ये एक साइड पे बंद है, एक साइड पे खुला, तो हम कहते हैं क्लोज और ओपन इंटरवल। ये यहाँ से क्लोज है, यहाँ से ओपन, तो हम ओपन क्लोज इंटरवल कहेंगे, ठीक है। ये ओपन साइड ये होती है और ये क्लोज, ठीक है, ये इस तरह वाला क्लोज होता है, ये इंटरवल की शक्लें होती है, ठीक है। अब हमारे पास कोई इंटरवल दिया है, इंटरवल मतलब बीच की हमारे पास वैल्यू पता ना और इंटरवल कहाँ से शुरू हुई है कहाँ तक जा रही है, इस साइड की वैल्यू और इस साइड की हमें नहीं पता होती। तो हमने क्या करना होता है, अब इस तरह का फॉर्म होता है इंटरवल, तो हमने बीच में एक्स को अकेला छोड़ना होता है, तो एक्स के साथ माइनस टू एक्स्ट्रा है ना, तो यहाँ पे ये मल्टीप्लाई हो रहा है तो हमने इसको डिवाइड करना है, तो हम डिवाइड वन बाई टू से करेंगे। अगर हम माइनस किसी नंबर से करते हैं, क्योंकि यहाँ माइनस था तो हम माइनस वन बाई टू से इसको डिवाइड करेंगे, इसको ख़त्म करने के लिए। तो अब जो चीज़ इक्वालिटी हम बीच में करते हैं वो इधर भी करनी होगी और इधर भी करनी होगी, ठीक है। तो अब हम अगर माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं माइनस वन बाई टू, तो हमने इसकी इक्वालिटीज़ के साइन चेंज हो जाएंगे। पहले इक्वालिटी का मुंह इस तरफ था, इस इक्वालिटी का उधर था, तो इनके मुंह चेंज हो जाएंगे, ठीक है। ये मैंने पीछे भी एग्जांपल करवाई थी अपने लेक्चर नंबर एट में, लेकिन उसमें मैंने साइन मिस कर दिए थे। यहाँ पे माइनस सिक्स था और मैंने यहाँ पर प्लस सिक्स लगाया हुआ था, और यहाँ पे प्लस टू था I guess, यहाँ पे मैंने साइन भूली भी थी, तो मैंने इसलिए ये एग्जाम्पल दोबारा करवाई है आप लोगों को कि ये जो करेक्शन हो मिस्टेक थी वो करेक्ट हो जाए, ठीक है। अब हमने इक्वालिटीज़ के साइन सिर्फ चेंज करने हैं, बाकी किसी का साइन चेंज नहीं करना। One by minus one by two को इधर भी मल्टीप्लाई करना है और माइनस वन बाई टू को इधर भी और माइनस वन बाई टू को बीच में भी करना है, ठीक है। माइनस सिक्स एज it is ऊपर जो से आएगा, माइनस टू भी एज it is और फोर भी। अब ये देखिए टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो ये माइनस थ्री हो गया और माइनस वन, थ्री वन ज़ा थ्री, लेकिन माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, तो प्लस थ्री आ गया। इसी तरह टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू कट गया, तो वन इसके साथ माइनस है, ये भी माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस हो गया, तो हमारे पास प्लस वन एक्स आ गया, वन लगाने की ज़रूरत नहीं है। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो ये माइनस वन टू वन ज़ा मल्टीप्लाई होगा तो माइनस टू आएगा, क्योंकि ये साइन माइनस और इसके साथ प्लस, तो माइनस टू। तो इनका इक्वालिटी का साइन देखें तो आपको देखने से भी समझ आ जाएगी कि पॉजिटिव साइड बड़ी है एक्स से और माइनस साइज में साइड छोटी है एक्स से, ठीक है। आप आपको ये देखने में भी समझ आ रही होगी।
कि माइनस साइड छोटी है साइड और प्लस वाली साइड बड़ी है और ये दोनों इक्वल वाली साइन है ना, इसमें इंक्लूड है तो इसका मतलब ये क्लोज इंटरवल है। टू और माइनस टू इसमें इंक्लूड है और क्लोज इंटरवल हम बनाएंगे। अगर तो ये इक्वल का साइन ना होता तो हम ओपन इंटरवल बनाते, ठीक है, ऐसे लिखते थ्री और टू के ये दोनों इंक्लूड नहीं है, इसका मतलब होता है। और इस तरह बंद हो तो मतलब कि इंक्लूड है ये नंबर। दूसरा इनइक्वालिटी का है कि अगर हमारे पास एब्सोल्यूट वैल्यू फाइव से फाइव बड़ा एब्सोल्यूट वैल्यू से, और इसका मतलब क्वेश्चन दिया हुआ है कि lie between minus five and five, तो हमने क्या करना होता है, एब्सोल्यूट वैल्यू मतलब डिस्टेंस होता है। तो हमने एक रियल नंबर लाइन लगाई माइनस फाइव और फाइव, तो दोनों का डिस्टेंस फाइंड करने के लिए ऐड करना होता है ना, तो वो हमारे पास क्या आता है टेन, फाइव और फाइव कितना हो गया टेन। तो अब हमने क्या करना है, इसको इक्वालिटी बना, बना, बनाने के लिए हमने एक्स बीच में छोड़ना है, एक साइड पे आपको पता है नेगेटिव होते हैं, एक साइड पे पॉजिटिव, तो यहाँ माइनस ए लिखा, यहाँ पे ए लिखा, बीच में एक्स, तो अब ए की जगह क्या आ गया टेन आ गया ना, तो हमने ये माइनस टेन और टेन के बीच में एक्स आ गया, ठीक है। जब भी कोई इस तरह की वैल्यू आती है एक्स बीच में होता है, यहाँ पे अब मैं एक और एग्जांपल भी करवा देती हूँ कि यहाँ पे टू है और यहाँ पे इक्वालिटी एक्स और इधर माइनस फाइव लगा देते हैं, ठीक है, और फोर, तो आपने इसके साथ माइनस फाइव है तो आपने इसको ख़त्म करने के लिए प्लस फाइव लगाना होता है, इधर भी प्लस फाइव लगाएंगे और एक्स माइनस फाइव के साथ भी प्लस फाइव लगाएंगे और फोर के साथ भी प्लस फाइव लगाएंगे, ये आप इसमें कट जाएगा। यहाँ पे टू और फाइव कितने हो गए, two five six seven, seven x अकेला रह गया और फाइव के साथ फोर ऐड किया तो नाइन। तो आपके पास इस तरह का इक्वालिटी, सॉरी नज़र नहीं आ रहा था, सॉरी आप लोगों को, ये अगर एक्स बीच में माइनस फाइव है ना तो ख़त्म करने के लिए प्लस फाइव इधर भी लगाएंगे, इधर भी और इधर भी लगाएंगे, ठीक है। यहाँ से कट गया, बीच में एक्स अकेला रह गया, इन दोनों को ऐड किया तो सेवन, इन दोनों को ऐड किया तो नाइन। ये एक और मैंने एग्जांपल करवा दी, ज़रा ये सिंपल फॉर्म में थी। ऊपर वाली जो है ना वो माइनस के साथ मल्टीप्लाई हो रहा था तो इसलिए इक्वालिटीज़ के साइन चेंज हुए, और यहाँ पे नहीं हो रहा था तो इसलिए साइन वैसे ही रहेंगे। ये जो मुंह बने हुए हैं ना इस तरह के, हम कहते हैं ग्रेटर एंड इक्वल ग्रेटर्स का साइन, तो वो वैसे ही रहेगा। ये इनफाइनाइट इंटरवल क्या होते हैं कि हमारे पास इनफाइनाइट, अगर हम आपके पास है एक्स बड़ा है छोटा है ए से, मतलब ए बड़ा है, तो आपने ए को पॉजिटिव रखना है, तो इसका क्या मतलब एक्स क्या है, सारे छोटे नंबर है ना, इन्फिनिटी के साथ क्या है नेगेटिव साइड पे, और अगर एक्स बड़ा है तो मतलब कि एक्स क्या है पॉजिटिव इन्फिनिटी, और ए क्या है हमारे पास ए से बड़े होंगे, ठीक है। आपके पास ए बड़ा है तो ए हमारे पास और एक्स छोटा है तो छोटी साइड पे इन्फिनिटी आ रही है क्योंकि बड़ी तो एक्स ए है ना, और अगर हमारे पास एक्स बड़ा है तो हमारे पास मतलब कि इन्फिनिटी पॉजिटिव है और ए हमारे पास नेगेटिव साइड पे छोटा है, सही है। इन्फिनिटी वाले इंटरवल में बस ये इन्फिनिटी वाला साइन आता है, अगर बड़ा होगा तो पॉजिटिव होगा, छोटा होगा तो नेगेटिव होगा। नेक्स्ट लेक्चर हमारा आता है, इसमें हमारे पास बाउंडेड सेट आता है और a set of a number that is that has a finite interval. Bounded set मतलब कि हमारे पास उसमें बड़ी वैल्यू भी हो और छोटी वैल्यू भी हो, और वो बड़ी के लिए हम कह देते हैं कि पॉजिटिव है और छोटी के लिए हम कह देते हैं कि नेगेटिव है, सही है। तो अब इसके एग्जांपल में आपको समझ आएगी। अब हमारे पास एक होता है अपर बाउंड और एक होता है लोअर बाउंड। अपर बाउंड मतलब बड़ी वैल्यू और लोअर बाउंड मतलब छोटी वैल्यू, कि पूरे इंटरवल में एक इंटरवल है उसमें हमारे पास अपर बाउंड क्या है और लोअर क्या है। सबसे बड़ी वैल्यू अपर होगी, सबसे छोटी क्या होगी लोअर बाउंड। अब हमारे पास यहाँ पे वो दिया हुआ है बाउंडेड फ्रॉम अबव भी कहते हैं इसको। तो इसको मतलब कि मैक्सिमम वैल्यू हमारे पास क्या है, तो इस पर सबसे बड़ी वैल्यू सिक्सटीन है, तो हमारे पास ये बाउंडेड फ्रॉम अबव क्या है, एम हमारे पास सिक्सटीन आएगा। और अगर बाउंडेड फ्रॉम लो इसमें कहते हैं तो हम वन लिखते हैं, क्योंकि सबसे छोटी वैल्यू क्या है, वन, ठीक है। तो बाउंडेड फ्रॉम बिलो के लिए है a set minimum value that set does not go, छोटी सबसे वैल्यू जिससे सेट और नीचे ना जा सके। तो इसमें आप देखें तो सबसे छोटी वैल्यू हमारे पास टू है, इससे छोटा नंबर हमारे पास नहीं है ना, इसलिए हम टू कहते थे। और अगर इसमें बड़ी वैल्यू पूछी होती है हमारे पास बाउंडेड फ्रॉम अबव पूछा होता तो हम ट्वेंटी वन कहते हैं, ठीक है। अनबाउंड किसे कहते हैं, जिसका इंटरवल मतलब जो एंड नहीं है। पहले तो बाउंडेड होना ज़रूरी है, बाउंडेड के लिए मतलब दोनों साइड बंद हो, यहाँ तक भी कोई वैल्यू हो और इसके लिए भी वैल्यू हो, दोनों का एंड होना चाहिए, वन है और एंड, स्टार्ट और एंड दोनों होना चाहिए। अब इसका एंड हमें नहीं पता तो इसको हम क्या कहेंगे, ये अनबाउंड है, ठीक है, इस है क्योंकि इसकी क्या है मैक्सिमम वैल्यू हमें नहीं पता। अगर बाउंडेड होगा तो फिर हम देखेंगे ना कि बाउंडेड फ्रॉम अबव है या बाउंडेड फ्रॉम लो। अब देखें इसकी बाउंडेड फ्रॉम बिलो तो हमें पता है कि वन है, लेकिन अबव नहीं पता, तो इसलिए हम इसको अनबाउंडेड कहते हैं, ठीक है। अब हमारे पास आता है सुप्रीमम और इन्फीमम। सुप्रीमम क्या होता है कि सबसे बड़ी वैल्यू हमारे पास, एक तो पहले देखें आपके पास एक सेट है और उसमें आपको पता है कि अपर वैल्यू उसकी क्या है, फाइव। अब इससे फाइव से जितने भी नंबर अगर बड़े होंगे तो वो भी हमारे पास बड़े ही होंगे ना, फाइव से वो भी अपर बाउंड होंगे। तो any number greater than five is also upper bound, यही बात है। सो सबसे छोटा अपर बाउंड हमारे पास क्या है, इससे बड़े अब सिक्स सेवन होंगे वो भी सारे हमारे पास अपर बाउंड होंगे। तो सबसे छोटा हमारे पास अपर बाउंड क्या है, फाइव। तो हम इसको इसलिए कहते हैं लीस्ट अपर बाउंड, लीस्ट मतलब सबसे छोटा अपर बाउंड, ऊपर वाला नंबर, तो उसको हम कहते हैं सुप्रीमम। सुप्रीमम का हम लीस्ट अपर बाउंड भी कहते हैं, ठीक है। इसी तरह इन्फीमम आता है, उसको हम छोटा कहते हैं। छोटा वाली वैल्यू जो होती है वो हमारे पास इन्फीमम होती है। लोअर बाउंड हमारे पास टू है, और अगर इससे छोटे जितने भी नंबर होंगे तो वो भी हमारे पास क्या होंगे, लीस्ट होंगे, लेकिन उन छोटों से तो ये बड़ा होगा ना टू, तो इसलिए हम कहते हैं ग्रेटर लोएस्ट बाउंड। लोएस्ट मतलब नीचे वाला, लोएस्ट बाउंड, और सबसे ग्रेटर इसलिए क्योंकि ये सबसे बड़ा होगा, बाकी जो इनसे वैल्यू होंगी वो सारी इससे छोटी होंगी, तो इसलिए इसका दूसरा नाम है ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड या इन्फीमम, तो वो क्या है टू, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे पास। ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र दो तरीके से सॉल्व होता है, मैं आपको दोनों बताती हूँ। एक तो हमारे पास कॉमन डिवाइज़र मतलब कि ट्वेल्व और एटीन कौन कौन सी टेबल में दोनों आते हैं, आपने वो सारे लिखने हैं। वन की टेबल में भी आते हैं, टू की टेबल में भी आते हैं, थ्री की टेबल में भी, सिक्स की टेबल में। इस तरह ज़रा आपको मुश्किल हो जाता है, आपको सारी टेबल्स पढ़नी होंगी कि किस में आते हैं, ठीक है। दूसरा आसान तरीका है वो मैं आपको बाद में बताती हूँ। पहले तो ये आप देखें कि अगर छोटा नंबर है जैसे फोर सिक्स हो, एट टेन हो या सिक्सटीन फोर्टीन हो तो आप देख सकते हैं, क्योंकि वो छोटे नंबर है उनकी टेबल देख सकते हैं। तो उसमें ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र मतलब सबसे बड़ा कॉमन डिवाइज़र क्या है, सिक्स। तो आपने वो लिख देना कि इसका ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र क्या है, सिक्स है हमारे पास, ठीक है। इसी तरह ट्वेंटी फोर और थर्टी है, इसकी भी आप टेबल्स पढ़ें कि कौन सी टेबल में ये दोनों आते हैं। अब वन की टेबल में भी ट्वेंटी फोर आता है, थर्टी भी आता है, टू की टेबल में ट्वेंटी फोर आता है, थर्टी आता है, थ्री की टेबल में भी दोनों आते हैं और सिक्स की टेबल में भी। तो इसका भी ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र क्या है, सिक्स है। अब इसी एग्जांपल को दूसरे आसान तरीके से देखिए, क्योंकि आपको टेबलों क्या पता ना आती हो कि ये दोनों कौन सी टेबल में आते हैं, तो इसी एग्जांपल को हम यूक्लिडियन एल्गोरिथम से करते हैं जिसमें हम क्या करते हैं, आसान तरीका होता है, हम डिवीजन डायरेक्ट करने लग जाते हैं। ट्वेंटी फोर और थर्टी है तो हम बड़ा वाला अंदर रखते हैं, छोटा बाहर रखते हैं और डिवाइड करते हैं। ट्वेंटी फोर वन ज़ार ट्वेंटी फोर, क्योंकि थर्टी तो नहीं आता ट्वेंटी फोर की टेबल में, तो ट्वेंटी फोर वन ज़ार ट्वेंटी फोर कर दिया, सिक्स रिमाइंडर रह गया। अब जब रिमाइंडर जीरो आता है ना तो हम फिर कहते हैं कि डिवाइजर, लेकिन अभी जीरो नहीं आया तो अब हम इसको दोबारा डिवाइड करेंगे। दोबारा कैसे कि ये बाहर वाली वैल्यू अंदर रख देंगे और ये जो नीचे आई है इसको हम बाहर रखेंगे, ठीक है। तो सिक्स फोर ज़ार ट्वेंटी फोर, तो ये एंड हो गया। जब एंड हो जाता है तो जिस नंबर ने एंड किया है वो ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर होता है। तो हमारे पास यहाँ क्या आ गया, सिक्स आ गया, ठीक है, ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर। देखिए वही सेम आया है ना सिक्स। अगर आपके पास एक और स्टेप होता है, यहाँ पे कोई रिमाइंडर रह जाता है तो फिर आप उस रिमाइंडर को बाहर रखते और सिक्स को अंदर रखते, तो फिर जो आपके पास आखिरी नंबर आता है ना वो हमारे पास ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर होता है, ठीक है। अब इसी तरह दूसरा नंबर देखें, इसमें भी आप ऐसे करेंगे, बड़ा अंदर छोटा बाहर, फोर्टी वन वन ज़ार फोर्टी वन फोर्टी एट, सॉरी फोर्टी एट वन ज़ार फोर्टी एट, तो माइनस किया तो ट्वेल्व आ गया। अभी भी रिमाइंडर जीरो नहीं है तो हमने ट्वेल्व को बाहर रखा और फोर्टी एट को अंदर, फिर ट्वेल्व फोर ज़ार फोर्टी एट, तो जीरो रिमाइंडर आ गया। तो जिसने किया है उसको हम, जिसने डिवाइड किया है उसको हम कहते हैं कि ये ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर है ट्वेल्व। ये आसान तरीका है कि आपको सारी टेबल्स नहीं पढ़नी पड़ेंगी, चेक नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट डिवाइड करके आप देख लेंगे। तो पेपर में ये रफ वर्क में करें और डायरेक्ट आप ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर बता दें कि इसका ट्वेल्व है, ठीक है, क्योंकि ये लैपटॉप पर स्क्रीन पे जो है करना मुश्किल हो जाएगा डिवाइड इस तरह। तो आपने एक एक्स्ट्रा शीट लेनी है जिसमें आपने इस तरह जल्दी से डिवाइड करना है और एंड पर जो आपके पास आएगा वो आपने लिखना है। मैंने जो अपनी इसकी ओरिजिनल लेक्चर है, लेक्चर नंबर टेन, उसमें जो है लॉन्ग ज़रा लंबा भी है हमारे पास, ग्रेटेस्ट वैल्यू, बड़ी बड़ी वैल्यू है जिसमें आगे भी हम करते हैं डिवाइड, फिर अगले स्टेप में भी डिवाइड होता है। तो जो आखिरी स्टेप में यहाँ पे जो नंबर होता है ना उसको हम ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर कहते हैं। अभी ये तो छोटा सा था, दो स्टेप में ही ख़त्म हो गया। तो आपने इस तरह करते रहना। ये लॉन्ग क्वेश्चन में मेरे आया था जिसमें हमारे पास चार पाँच स्टेप थे, तो आखिर में जाके जिसने डिवाइड किया था उससे वो आंसर आता है हमारे पास, ठीक है। एलसीएम क्या होता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। आपने मल्टीपल दोनों के लिखने और लीस्ट मतलब सबसे छोटा। अब देखें टू फोर की मल्टीपल क्या होता है, फोर की टेबल, सिक्स के मल्टीपल सिक्स की टेबल, ठीक है। फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर। इसी तरह सिक्स के अब देखिए एक छोटा मल्टीपल दोनों में कॉमन ट्वेल्व है और दूसरे में ट्वेंटी फोर भी दोनों में कॉमन है, लेकिन ट्वेंटी फोर तो बड़ा है तो हमने लीस्ट कॉमन मल्टीपल देखना है, तो इसलिए वो क्या आया हमारे पास ट्वेल्व आया, ठीक है। तो हमने कह दिया लीस्ट कॉमन मल्टीपल क्या है इसका, ट्वेल्व है, यहाँ पे ट्वेल्व मेंशन है। नेक्स्ट लेक्चर नंबर इलेवन है और इसमें हमारे पास आता है फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक। अब इसमें फैक्टराइजेशन करनी होती है, फाइंड यूनिक फैक्टराइजेशन। फैक्टराइजेशन मतलब फैक्टर्स बनाने हैं कि ये इस ये कौन सी कौन सी टेबल पे आते हैं। तो अब ये वाला क्वेश्चन मैंने अपने इसी लेक्चर में करवाया था, लेकिन उसमें आप लोगों को थोड़ी कन्फ्यूजन हो रही थी क्योंकि मैंने डायरेक्ट बड़े नंबर से कर लिया था। तो इसमें मैं आपको ये पॉइंट क्लियर कर देती हूँ कि आपने आसान तरीका ये है कि आपने सबसे पहले छोटी टेबल से शुरू करना है। अब वन थर्टी फाइव है तो आपने सबसे छोटी टेबल लेनी है, ठीक है, और उससे चेक करते हैं, चेक करने रहते हैं कि ये किस टेबल में आते हैं। अब 135 है, आप पहले टू की टेबल में देखें। इसका आसान तरीका ये है, जब बड़ा नंबर हमारे पास होता है तो हम उसको पेयर बना लेते हैं। वन तो थ्री की टेबल में नहीं आएगा ना, अगर टू ले फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखें 135 तो हम टू चेक करते हैं, अगर टू से करें तो वन की टेबल में तो टू नहीं आएगा, तो इसे हम इन दो का पेयर बना लेते हैं और इसको अकेला छोड़ते हैं। और आपने देखना होता है कि जो नंबर आप ले रहे हैं उसकी टेबल में ये वाला नंबर आ रहा है कि नहीं, इवन है तो इवन आ रहा है कि नहीं। अब ये टू की टेबल में तो फाइव नहीं आता, तो इससे इसका मतलब है कि ये टू से नहीं होगा डिवाइड।
ठीक है। अब ये देखें फाइव है, ऑड के लिए ऑड नंबर चेक करें, ऑड है, अब आपने थ्री ऑड है ना तो ऑड नंबर इसके एंड पे, तो इसका मतलब है ये डिवाइड हो सकता है। आप चेक करें कैसे, थ्री इसका पेयर बना लिया और इसका अकेले का, ठीक है। थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व आता है, ठीक है। अब ये तो थर्टीन है ना, तो एक रह गया, थ्री थ्री फोर ज़ार हमने ट्वेल्व कर लिया, तो यह तो थर्टीन था तो वन रह गया हमारे पास, तो वन हमने अगले को दे दिया कैरी, तो ये क्या बन गया वन फाइव फिफ्टीन, तो थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन हमारे पास हो गया, ठीक है। अब हमारे पास फोर्टी फाइव आ गया। अब हमने इसको देखना है कि थ्री की टेबल में आता है या नहीं, तो थ्री वन ज़ार थ्री कर लिया, फिर एक रह गया क्योंकि ये तो फोर है, थ्री एक रह गया तो हमने कॉमन दे कैरी दे दिया, तो थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। फिर आप देखें थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, और अब फाइव तो अपनी टेबल में आते हैं तो इसलिए फाइव वन ज़ार फाइव। अब जो नंबर्स थे वो सारे आपने लिखने हैं यहाँ पे three into three into three into five, ठीक है। और अब आपको पता है कि ये तीन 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 है तो इसलिए हमने थ्री के ऊपर पावर थ्री लगा दी है, ये हमारे पास शॉर्ट हो जाए, और फाइव एज it is क्योंकि फाइव की कोई पावर नहीं आ रही। <coughs> वीडियो बहुत लंबी हो गई है, मेरा गला खुश्क हो गया है, तो इस लेक्चर के बाद मैं एंड करती हूँ क्योंकि इलेवन लेक्चर हो गए टोटल।